नमस्कार, स्वागत है आपका आज की क्लास में। बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है और बहुत ही टेक्निकल क्लास है, बट हम बहुत इजी पॉइंट ऑफ व्यू से इस क्लास को फिनिश कर लेंगे, समझ लेंगे और एग्जाम में लिखने लायक बन जाएंगे। टॉपिक का नाम है वान थ्यूनेन का कृषि अवस्थिति मॉडल। ये टॉपिक है हमारा, कृषि अवस्थिति मॉडल है, या आप इसको कृषि अवस्थिति सिद्धांत कह सकते हैं वान थ्यूनेन का। कोई भी मॉडल या कोई भी थ्योरी पढ़ने का एक कॉमन तरीका है कि आप सबसे पहले उस थ्योरी को देने वाले का इंट्रोडक्शन जानिए कि जिसने ये थ्योरी दी, जिसने ये मॉडल दिया, कौन थे वो, कहां के थे वो, किस टाइप के स्कॉलर थे वो, ज्योग्राफर थे, इकोनॉमिस्ट थे, सोशियोलॉजिस्ट, सोशियोलॉजिस्ट थे, बॉटनिस्ट थे, कौन थे। तो फर्स्ट इंफॉर्मेशन होना चाहिए, पर्सनल इंफॉर्मेशन ऑफ ज्योग्राफर और स्कॉलर जो जिसने थ्योरी दी है। एंड एक बार यदि आप उस व्यक्ति विशेष के बारे में जान गए, जैसे वान थ्यूनेन का मॉडल है, तो आपको वान थ्यूनेन के बारे में पता चल गया कि कौन थे वान थ्यूनेन, तो फिर उनकी क्या सोच, क्या धारणा और क्या उद्देश्य रहा होगा उस सिद्धांत को देने के प्रति, ये भी आप समझें। तो हम बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करेंगे आपकी क्लास को। कृषि अवस्थिति मॉडल को हम इस तरह पढ़ेंगे कि जैसे हम ज्योग्राफी के स्टूडेंट नहीं है, सपोज हम कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं या फिर हम इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं और फर्स्ट टाइम हमने ये वर्ड, ये टर्म सुना है, सुना है कि ह्यूमन ज्योग्राफी का मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन है, आने का चांस रखता है इस प्रश्न को। तो इसमें कौन-कौन सा डायग्राम डालेंगे, हमने जान के पहले ही डायग्राम बना रखा है कि एक ये डायग्राम डालना है, ये दोनों केस डालना है और एक और डायग्राम डालना है। टोटल चार डायग्राम बनेगा इसमें, और चार डायग्राम के अलावा पॉइंट में इसके आंसर्स होंगे, कौन-कौन सा पॉइंट होगा, राइट, ये समझाने की कोशिश है। यदि प्रश्न आता है एग्जाम में कि वॉन थ्यूनेन, वान थ्यूनेन के कृषि अवस्थिति वान थ्यूनेन के कृषि अवस्थिति मॉडल, पहले एक फॉर्मेट बना लेंगे। कृषि अवस्थिति मॉडल की आलोचनात्मक या वान थ्यूनेन के कृषि अवस्थिति मॉडल का आलोचनात्मक विवरण दे। ऐसे प्रश्न आने की ज्यादा संभावना है कि आपको आलोचनात्मक विवरण देने की क्षमता होनी चाहिए, और आलोचनात्मक विवरण वही दे सकता है जिसको उस थ्योरी की, उस मॉडल की पूरी समझ है। ठीक है, आलोचनात्मक विवरण देने की क्षमता उसी में मानी जा सकती है जिसको उस थ्योरी की समझ है। मॉडल को वो समझता है कि मॉडल क्यों बना, उद्देश्य क्या था। कोई भी मॉडल, कोई भी थ्योरी आती है तो उसका अपना एक उद्देश्य, अपना एक पर्पस होता है। तो क्वेश्चन है, critically evaluate the model of agricultural location of von Thunen, ये क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन का आंसर हमें लिखना है, फाइव टू टेन पेज नहीं जाना है, फाइव टू सिक्स पेज में ही लिखना है, और फाइव टू सिक्स पेज में चार पांच तो डायग्राम चला जाएगा, तो सिक्स पेज इजिली लिखा जा सकता है, फाइव टू सिक्स पेज। शुरुआत जो हम करेंगे, पहले फॉर्मेट बना देते हैं कि क्या-क्या हमारे पास संशोधन साधन होना चाहिए। सबसे पहली चीज जो हमारे पास होना चाहिए, परिचय होना चाहिए। और परिचय चूंकि इस पूरे उत्तर का परिचय नहीं भी, ये वर्ड लिखने, लिखे बिना भी आप आंसर लिख सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पे लिखें ही कि हम इंट्रो दे रहे हैं। ये इंट्रो जो होता है ये अंडरस्टूड होता है, इसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, डायरेक्ट आप शुरू कर सकते हैं। कौन है इस पूरे प्रश्न का जो कीवर्ड है, मास्टर कीवर्ड? कृषि का विवरण या अवस्थिति का विवरण या मॉडल का विवरण या आलोचनात्मक का विवरण, किसका विवरण? तो पूरा विवरण एक व्यक्ति से संबंधित है, वॉन थ्यूनेन। तो आप सबसे पहला जो टर्म आप करेंगे इसमें, पहली जो बात आप इसमें डिफाइन करेंगे वो करेंगे कि वान थ्यूनेन कौन थे, ये बताने की कोशिश करेंगे। ठीक है, वान थ्यूनेन कौन थे, कब उन्होंने थ्योरी दिया और उनकी क्या मान्यता थी। मान्यताएं बड़ी महत्वपूर्ण होती हैं, क्योंकि किसी भी थ्योरी, थ्योरी की जो मान्यताएं होती हैं ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होती कि क्या वो मानते थे जिनके आधार पर उन्होंने थ्योरी दी, परसेप्शन उनका क्या था, उन्होंने पहले से क्या मान रखा था। और हर एक थ्योरी देने के पीछे कुछ उद्देश्य या कुछ प्रेरणाएं होती हैं, तो उद्देश्य भी समझना होगा। एक बार आपने ये समझ लिया कि कौन थे वान थ्यूनेन, कब दिया उन्होंने थ्योरी, क्यों दिया उन्होंने थ्योरी, क्यों मतलब उद्देश्य क्या था थ्योरी देने का, ठीक है। तो कब दिया उन्होंने थ्योरी, उनकी क्या एजम्पशंस थे, एजम्पशंस मतलब मान्यताएँ, what were the assumptions of von Thunen, ठीक है। तो कौन थे वान थ्यूनेन, कब दिया वान थ्यूनेन ने अपनी थ्योरी, उनके एजम्पशंस मान्यताएँ क्या थी, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मान्यताएँ क्या थी उनकी, वो क्या मान करके ये थ्योरी दे रहे थे और पर्पस क्या था, यानी कि क्यों उन्होंने ये थ्योरी दी। अब इतनी बातें इंट्रोडक्शन में चलेगी, ये इंट्रो पार्ट है और इंट्रो पार्ट में यही बातें आप शुरू में लिखेंगे। फर्स्ट आपने स्टेप कंप्लीट कर लिया, आपको समझ में आ गया, ये बातें याद हो गई, तो आप सेकंड स्टेप में आएँगे और सेकंड स्टेप जो है उसमें आप क्या लिखेंगे कि जो वान थ्यूनेन की थ्योरी थी, उनकी थ्योरी की मूल बातें क्या थी, जो सिद्धांत उन्होंने दिया या फिर उन्होंने जो मॉडल उन्होंने दिया, उस मॉडल की जो मूल बातें थी, बेसिक बातें थी, विशेषता थी, उनको आप एक्सप्लेन करेंगे and that will be the second part of the answer. And आप इसको आंसर का बॉडी पार्ट कह सकते हो, ठीक है। इंट्रो पार्ट के बाद बॉडी पार्ट, बॉडी पार्ट के दो पार्ट होंगे। इन वन पार्ट आप एक्सप्लेन करोगे उनके मॉडल को with the help of diagram, with the help of graph, with the help of chart, example etcetera. और इसके बाद जो थर्ड पार्ट होगा इस क्वेश्चन का, यानी कि इसी का पार्ट टू कहिए, बॉडी का ही पार्ट वन, बॉडी पार्ट वन में उनके सिद्धांत की मूल बातें, और ये सबसे महत्वपूर्ण होंगी, पॉइंट में लिखेंगे मूल बातें सबके सब। और उसके बाद थर्ड पार्ट में हम एंटर करेंगे और जो हमारा थर्ड पार्ट होगा, थर्ड पार्ट में हम क्या बताएँगे कि इनकी कमियाँ क्या थी। कमियाँ ही आलोचना होती है और बिना सिद्धांत को एक्सप्लेन किए आप कमियाँ नहीं बता सकते। कमियाँ और या जिसको आप आलोचना कहते हैं, अदर भूगोलवेत्ताओं के पॉइंट ऑफ व्यू से, उनके नजरिए से हम आलोचना या कमियाँ बताएँगे। चार पाँच छह पॉइंट कमियों और आलोचनाओं में बताने के बाद हम फोर्थ पार्ट में आएँगे और ये last part of the answer होगा। और इस आंसर लास्ट पार्ट में हम क्या चर्चा करेंगे, हम चर्चा करेंगे कि वर्तमान से कुछ जो हम वर्तमान में जो कृषि कार्य कर रहे हैं उनमें इनके इस सिद्धांत की क्या प्रासंगिकता, ठीक है, वो बताएंगे और इसी के साथ, इसी वर्तमान प्रासंगिकता के साथ ही कंक्लूड कर देंगे आंसर को और आंसर पूर्ण हो जाएगा, आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तो ये फॉर्मेट है हमारे पास कि हम इस तरीके से पूरे आंसर्स को लिखने वाले हैं। सबसे पहले वान थ्यूनेन कौन थे, कब दिया इन्होंने सिद्धांत, क्या इनकी मान्यताएं थी, उद्देश्य क्या था इनके सिद्धांत का, ठीक है। इन्होंने जब सिद्धांत दिया तो उस समय ये लेबोरेटरी के लैब, लैब में कुछ ऐसा किया, प्रयोग किया या फिर फील्ड वर्क करके किया, इंपीरिकल था इनका मॉडल, अनुभवजन्य इनका मॉडल था, या फिर इनका मॉडल जो था वो डाटा आधारित था, सिर्फ डाटा बेस्ड था। ये सारी बातें समझेंगे एक कहानी, एक स्टोरी की तरह। तो उम्मीद करते हैं कि प्लानिंग आपको समझ में आ गई होगी कि किस तरह से आप, किस तरह से आप जो है वान थ्यूनेन के इस मॉडल को डिजाइन करेंगे आंसर्स में। अब हम सुनाते हैं आपको स्टोरी थोड़ी सी। पहला सेक्शन स्टोरी सेक्शन है। कौन थे वॉन थ्यूनेन, कहां के थे वॉन थ्यूनेन, कब दिया इन्होंने थ्योरी, क्या वो मान के चलते थे, मानते थे, तो पूरी कहानी सुनते हैं वॉन थ्यूनेन का। नाम से क्या लगता है आपको, कहां के होंगे वॉन थ्यूनेन, कहां के हैं वॉन थ्यूनेन? तो वॉन थ्यूनेन जो ज्योग्राफर हैं, जर्मन हैं। अब, अब कहानी शुरू करते हैं कि कौन है वॉन थ्यूनेन। तो वॉन थ्यूनेन जो हैं, वॉन थ्यूनेन का पूरा नाम वॉन थ्यूनेन नहीं है। वॉन थ्यूनेन इनका निकनेम है, शॉर्ट नेम है। पूरा नाम है इनका जॉन हेनरिक वॉन थ्यूनेन। यानी पूरा नाम क्या है? जॉन हेनरिक वॉन थ्यूनेन, ये इनका पूरा नाम है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, ये जर्मन भूगोलवेत्ता है। वॉन थ्यूनेन जो है जर्मन भूगोलवेत्ता हैं, और जर्मन भूगोलवेत्ता की एक कॉमन विशेषता होती है, वो मैथमेटिकल फॉर्मूलाज भले यूज ना करे बट कॉम्प्लिकेटेड टेक्निकल टर्मिनोलॉजी जरूर यूज करते हैं। ये कृषि वैज्ञानिक थे, लंबे समय तक इन्होंने एक फार्म में काम किया, जीवन का एक बहुत बड़ा भाग इन्होंने एक एग्रीकल्चरल फार्म में बिताने में लगा दिया। तो एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट थे, जर्मन ज्योग्राफर थे, एक अर्थशास्त्री भी थे, इकोनॉमिस्ट भी थे, और रेंट पे लेके एक फार्म में, फार्म हाउस में रहते थे। उस फार्म का नाम था टेलो फार्म। टेलो फार्म में ये काम करते थे। टेलो फार्म इन्हीं का था, मालिक थे टेलो फार्म के। टेलो ये कृषि फार्म मैनेजर थे, कुछ लोग कहते हैं कि मैनेजर थे ये। टेलो फार्म एक कृषि फार्म था, फार्म हाउस आप कह सकते हैं, कृषि का एक कंपनी था, जर्मन कंपनी, कृषि फार्म। सिर्फ एग्रीकल्चर पर रिसर्च करने के उद्देश्य से टेलो फार्म एक कृषि फार्म था। ये मैनेजर के नौकरी पे थे वहां, ये मैनेजर थे। हालांकि कुछ किताबों में लिखा है कि टेलो फार्म इन्हीं का था, बट ये सत्य नहीं है, ये टेलो फार्म में मैनेजर थे। और भूस्वामी कुछ लोग मानते हैं और कुछ लोग कहते हैं कि ये मैनेजर थे वहां पे। दरअसल ये बहुत बड़े अमीर घराने से थे, इनकी अपनी बहुत बड़ी फार्म हाउस थी और जर्मनी के जिन जिस शहर में रहते थे मैकलन, ये जो टेलो फार्म था, टेलो फार्म में मैनेजर थे। ये फार्म इनके परिवार का था, ये एक बड़े भूस्वामी परिवार से थे जर्मनी में। तो ये मैकलन नाम के शहर में था। ये टेलो फार्म जो है मैकलन एक टाउन है, मैकलन छोटा सा टाउन है जर्मनी का, मैकलेनबर्ग एक टाउन है, मैकलेनबर्ग एक टाउन है। इसी टाउन के एग्रीकल्चरल एरिया में इनका ये फार्म हाउस था। जो टाइम फ्रेम है इनका 1783 से 1850, इनका ये लाइफ टाइम फ्रेम है। उस समय लगान या टैक्स का बड़ा प्रचलन था, ठीक है। इनका जो टाइम फ्रेम है 1783 से 1853 तक, सॉरी 50 तक, ये इनका जीवन काल है।
तो उस टाइम पे एग्रीकल्चरल लैंड में कृषि करने में जो सबसे बड़ी राशि रकम जाती थी लोगों की, वो राशि जाती थी लगान में। लगान और ट्रांसपोर्ट जो था, ये एग्रीकल्चर का एक आ, ऐसा पॉइंट था एग्रीकल्चर का जिसको, जिसके कारण जो फार्मर्स थे वो परेशान थे। और फार्मर्स को कंफ्यूजन था, चूंकि ये खुद एक मैनेजर थे एक फार्म के, तो इनको ज्यादा आइडिया था कि फार्मर्स के साथ क्या परेशानी है। तो इन्होंने फार्मर्स को परेशानी किस बात की थी पहले ये जान लीजिए। फार्मर्स को परेशानी थी कि कौन सा फसल उगाया जाए, कौन सा फसल उगाया जाए, ये फार्मर्स की परेशानी। ठीक है, फार्मर्स की परेशानी थी कि कौन सा फसल उगाया जाए तो ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमाया जाए। क्योंकि ये भी एक मैनेजर थे, इनको अच्छा नॉलेज था और लंबा समय दिया उस फार्म हाउस में, एक दिन दो दिन रिसर्च नहीं किया इन्होंने। इन्होंने अपने जीवन का आधा हिस्सा उसी फार्म में मैनेजर के पद पर बिता दिया। मैनेजर किसी और का नहीं, अपने ही परिवार का था, ये कंबाइंड फैमिली से बिलोंग करने वाला पर्सन था। तो इन्होंने, इनका जो उद्देश्य था, इन्होंने जो मॉडल दिया कृषि स्थानीकरण, क्यों दिया ये मॉडल? अभी तक हम बात कर रहे हैं कि सबसे पहले कौन थे, तो जॉन हेनरिक वान थ्यूनेन एक जर्मन भूगोलवेत्ता थे, वे एक कृषि वैज्ञानिक और अर्थशास्त्री थे। उन्होंने अपने जीवन का सबसे लंबा, लंबी अवधि अपने जीवन की उन्होंने कहां बिताई? तो उन्होंने अपने जीवन की लंबी अवधि एक फार्म हाउस में एग्रीकल्चर पर रिसर्च करते हुए बिता दी। और ये जो फार्म हाउस था उनका, उसका नाम था टेलो फार्म। वहां वो एज ए मैनेजर रिसर्च कर रहे थे और काम कर रहे थे। और ये कहाँ है? तो जर्मनी के मैक्लेनबर्ग शहर में, शहर के कृषि क्षेत्र में स्थित ये टेलो फार्म। अब आते हैं अगले मुद्दे पे। हम मुद्दा भी बताते जाएं कि हमने प्लान किया है कि क्या-क्या पढ़ेंगे। हमने पहली चीज कंप्लीट कर ली, हमने पढ़ लिया कौन थे। अब ये कंप्लीट हो गया। अब पढ़ना है कि कब दिया इन्होंने अपना सिद्धांत और क्या मान्यताएं, क्या एजम्पशन थी। ठीक है, एजम्पशन थी। जैसे मान लो कि आजकल के जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स हैं या फिर टिकटॉक यूनिवर्सिटी या जो भी वो इंस्टा यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स हैं, वो थ्योरी देते रहते हैं, वो लिखते रहते हैं ओए राजू प्यार ना करियो। तो इनके पीछे उनका अपना एजम्पशन होता है, बेचारे प्यार में धोखा खाए हुए होते हैं। अब बहुत सारे लोग जो प्यार में सफल हुए वो उनके सिद्धांत से संयोग नहीं रखते होंगे, लेकिन उसने तो अपना सिद्धांत दे दिया। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ने अपना सिद्धांत दे दिया स्टेटस बना के कि ओए राजू प्यार मत करियो, दिल टूट जाता है। ये उनका अपना एजम्पशन है। उनका दिल टूटा तो वो ये मानते हैं कि सबका दिल टूटा।
ऐसा ही कुछ होता है मॉडल थ्योरी देने वालों का अपना कुछ एजम्पशंस होता है। जैसे कुछ बहनें होती हैं उनका एजम्पशंस होता है कि all boys are dog, all man are dog, सबके सब जो मेल है तो कुत्ता ही होगा। अब ये उनका अपनी, उनकी अपनी मान्यता है, उन्होंने अपना परसेप्शन बना लिया। ऐसा नहीं है सब लोग कुत्ते नहीं होते हैं, उनमें कोई भाई भी होता है, पिता भी होता है, चाचा भी होता है, टीचर भी होता है, वो भी मेल होते हैं। तो लेकिन आपने एजम्पशन बना लिया, अपनी मान्यता बना ली, आपको एक दो कुत्ते क्या मिल गए, दुर्भाग्य था आपका कि जिससे टकराए वो कुत्ता ही निकला, तो इसमें बाकी मेलों की क्या गलती है। आपने एजम्पशन बना लिया, आपने परसेप्शन बना लिया और उसी परसेप्शन, परसेप्शन पे आपने भी अपना सिद्धांत दे दिया कि मेरी बाकी बहनों कुत्तों से दूर रहना, कब काट खाए पता नहीं। तो ये सिद्धांत बहुत कोई बड़ी चीज नहीं होती। एक बच्चा मुझे कह रहा था सर फर्स्ट पेपर में बिल्कुल डर नहीं लग रहा था, बट सेकेंड पेपर में ना सर बहुत ही डर लग रहा है, मॉडल थी, जबकि ज्योग्राफी से एमए था लल्ला, मेरा लल्ला ज्योग्राफी से एमए था और उसके दिमाग में कचरा भर दिया किसी ने, इतना पैनिक था वो, बहुत पैनिक था, हाईली पैनिक। सर कैसे होगा मॉडल याद? हमने बोला मॉडल वैसे ही याद होगा जैसे बाकी चीजें याद होती है। नहीं सर बहुत भारी है, हम पढ़ के देखे, हमारा सब दिमाग के ऊपर से बाउंस कर गया। देखो जब तुम पैनिक होते हो ना तो तुम्हारा लल्ला गोदी में रहता है और तुमको दिखता नहीं है। कई बार ऐसा हुआ होगा तुम हाईली पैनिक थे, तुमको जल्दी में कोई चाबी ढूंढना था, या जल्दी में तुमको ना चश्मा ढूंढना था, चश्मा तुम्हारे माथे पे यहाँ लगा हुआ था और तुम पूरे घर का सारा सामान तितर पितर कर दिए, कहाँ है मेरा चश्मा, कहाँ है मेरा चश्मा। फिर एक शांति से बैठा हुआ दादी तुमको बुलाई, इधर आओ, क्या खोज रही हो? दादी पैनिक नहीं है, तुम पैनिक हो। दादी चश्मा नहीं मिल रहा है मेरा। और दादी बोली ये तो है तुम्हारे माथे पे ऐसे करके तुम कभी-कभी लगा लेती हो और तब जाके तुम रिलैक्स हुए। तो यदि तुम पैनिक हो ना तो तुम्हारे आगे गोदी में चिल्का रहेगा, तुम नगर ढिंडोरा मारते रह जाओगे, चिल्का नहीं मिलेगा, क्योंकि चिल्का तो गोदी में ही है। मॉडल थ्योरी बहुत एक, एक ही पैटर्न पे है पूरी मॉडल, जितनी मॉडल और जितनी थ्योरीज हैं सबके सब एक ही पैटर्न पे है। और ये जो पैटर्न है मॉडल एंड थ्योरी की, भेज दीजिए सर उनको ऊपर। तो ये जो पैटर्न है मॉडल और थ्योरी की, इस पैटर्न का एक कॉमन सिस्टम याद कर लो। जिसकी थ्योरी है उसको हेलो बोल लो, जिसकी थ्योरी है उसको आप ठीक से जान लो, समझ लो पहले। दूसरी बात, एक बार यदि आपने देख लिया कि जिसकी थ्योरी है वो कौन है, कहां का है, कब दिया थ्योरी, क्यों दिया थ्योरी, ये आपने एक बार बता दिया। उसके बाद देखो कि उसका पर्पस क्या है इस थ्योरी देने के पीछे। कहीं वो चोट खाया हुआ आशिक तो नहीं है, यानी धोखा तो नहीं है उसके, उसकी उसकी स्थिति देखो, उसका लोकेशन देखो, किस पॉइंट सेट का है। यदि वो सोशियोलॉजिस्ट है तो सोशियोलॉजिकल बात करेगा, यदि वो इकोनॉमिस्ट है तो इकोनॉमी की बात करेगा, यदि वो बॉटनिस्ट है तो बॉटनी के एग्जांपल ला के देगा। सबका अपना अपना थिंकिंग जो जनरेट होता है वो उसके स्पेशलाइजेशन से जनरेट होता है। आपकी थिंकिंग और आपके परसेप्शंस ये आपके परवरिश और आपके एनवायरनमेंट पे डिपेंड करता है। यदि मेरी तालिब जो है एक ऐसे एरिया में हो जहाँ पे मुझे तालिब देने वालों का माइंड बड़ा एकदम संकुचित हो, एकदम कट्टरता वाला तालीब दिया जाए, तो हम भी कट्टर हो जाएँगे। तो कोई भी मॉडल, कोई भी थ्योरी बहुत इजी है, एक ही धर्रे पे मॉडल थ्योरी पढ़ते हैं हम लोग। पहला, उस थ्योरी देने वाले, उस मॉडल देने वाले का पर्सनल इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं। दूसरा, उस थ्योरी देने वाले, मॉडल देने वाले की का की मान्यताएँ क्या हैं, उन मान्यताओं की बात करते हैं। फिर थ्योरी में उसने क्या बताया, थ्योरी में उसने क्या खिचड़ी पकाया है, क्या बताने की कोशिश की है, उसको पॉइंट बाय पॉइंट लिखते हैं। और एक बार हमने थ्योरी में उन्होंने क्या बताया इसको यदि पॉइंट बाय पॉइंट लिख लिया, देन उसके बाद हम उस थ्योरी की जो कमियाँ हैं, जो उनके ड्रॉबैक हैं, कमियाँ हैं, उनको उनको लिखते हैं कि इन्होंने बता तो दिया फ्लो फ्लो में, लेकिन हमें लगता है कि यहाँ कमी है, यहाँ हमें नहीं लगता है। और जो दूसरे ज्योग्राफर्स हैं उनको क्या लगता है, मैंने वो लिख देना है। और वर्तमान तक हम थ्योरी पढ़ रहे हैं और bpsc में इंपॉर्टेंट बता रहे हैं, तो इसका मतलब साफ है कि थ्योरी रिलेवेंट, कुछ तो रिलेवेंस है। जिसका रिलेवेंस नहीं होता वो मिट जाते हैं, वो खत्म हो जाते हैं। कोई टिका है, कोई जमा है, तो कुछ तो बात रही होगी उसमें कि उसकी हस्ती मिट नहीं रही है, आज भी तुम उसको पढ़ रहे हो। तो सीधे आलोचना लाख कर लो तुम, लेकिन जो तुम्हारा कंक्लूजन होना चाहिए उसमें रिलेवेंस ढूंढना, दूसरों में गंदगी ढूंढना, ये तो सिंपल बात है, कोई भी ढूंढ देगा कि सर आपके यहाँ नाक के पास यहाँ पे लगा है कुछ, लेकिन दूसरों में अच्छाई ढूँढने की आँख भी होनी चाहिए। केवल गंदगी ढूँढने की आँख का मतलब है आँख ही गंदा है तुम्हारा, चाहे कितना ही गंदा क्यों ना हो, कुछ कुछ ना कुछ उसकी रिलेवेंस, उसकी प्रासंगिकता ढूंढना है इसको समझ के, और इस समझ के आधार पर तुमको अपने दिमाग से निकाल के कंक्लूड करना है कि how Von Thunen model is relevant nowadays. Lakh कमियाँ हैं उसमें, लेकिन कुछ तो रिलेवेंस है, क्योंकि एग्रीकल्चर एक ऐसा टॉपिक है जो रोज ही करंट में रहता है, मोस्ट अपडेटेड टॉपिक है, बिकॉज द फूड ग्रेन्स है, पूरी धरती का जो पेट की आग बुझाने वाला फूड ग्रेन्स है वो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट, और फूड ग्रेन्स के प्रोडक्शन, एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन में हम इन चीजों को समझते हैं। तो सर आप अपना देख लीजिए जहाँ जो लगाना है, ठीक है।
सॉरी, एक भैया हैं मेरे, वो बॉटनिकल स्पेशलिस्ट हैं मेरे, और मुझे बॉटनिकल चीज़ों में बड़े इंटरेस्ट है। मेरा घर बगीचे जैसा है, छोटा सा ही कमरा सही, बट ये एक गार्डन है पूरी तरीके से। तो उसमें बहुत सारे पौधों का ट्रीटमेंट करने के लिए हमारे पास एक डॉक्टर भैया हैं, बहुत एक्सपर्ट। तो मैं बात कर रहा था वॉन थ्यूनेन के बारे में कुछ, फिर मैंने बात की कि पूरे कोई भी मॉडल आएगा उसको इसी दर्रे पे तुम डाल सकते हो, तुम यदि मेहनती हो तो तुमको ये चीजें दिख जाएंगी। थोड़ी सी जरूरत तुमको यहाँ पड़ेगी मेरे जैसे लोगों की, जो तुम्हें ये बताए कि वर्तमान में प्रासंगिकता से इसको कैसे जोड़ सकते हैं। निष्कर्ष में थोड़ी जरूरत पड़ेगी और थोड़ी जरूरत, थोड़ी सावधानी बरतनी होगी आलोचना में। निंदा करते समय खुद को बहुत बड़ा तीस मार खा मत समझना। निंदा करते समय किसी की भी अपने मुंह से निंदा नहीं करते कि मुझे लगता है कि आप चोर हो और मुझे लगता है कि आप आलसी हो। नहीं, फलना बोल रहा था, पता है सर हमको बहुत बुरा लगा, वो आपको आलसी बोल रहा था, वो है ही नहीं, वो एग्जिस्ट नहीं करता। बट आप डिप्लोमेटिक हो तो आपने वो एक क्रिएट किया। इट मीन्स ज्योग्राफर्स ने आलोचना किया वो लिखना। कई बच्चे डायरेक्ट एकदम फायर कर देते हैं डिचकॉइन डिचकॉइन टाइप, तो वो, वो उनका फिर मार्क्स कम जाता है। तो यहाँ सावधानी की जरूरत है, यहाँ बहुत ही सावधानी की जरूरत है। बाकी इसमें तो आप पॉइंट में लिखो, डायग्राम जरूर दो उसको प्रूफ करने के लिए डायग्राम, यहाँ डायग्राम बनेगा। कई बच्चा क्या है ना, डायग्राम से ही शुरू कर देता है, गलत तरीका है। डायग्राम से आंसर शुरू नहीं होता, आंसर हमेशा दो चार लाइन के इंट्रो से शुरू होता है। वो इंट्रो जो होता है वो पर्टिकुलर स्कॉलर या जिस जो कीवर्ड है उसको डिफाइन करके इंट्रो शुरू होता है। तो यदि तुम डायरेक्ट इन जो है मैप से शुरू करोगे, डायग्राम से शुरू करोगे, दैट विल बी रॉन्ग। पहले थोड़ा इंट्रो दो, इंट्रो जब दे लो उसके बाद फिर जब मेन बॉडी में आओ तो वहां पे सेट कर सकते हो, या इंट्रो के बाद और बॉडी के पहले यदि कोई डायग्राम लगता है, और सुटेबल प्लेस पे सुटेबल डायग्राम देना चाहिए। अब तुम कोपेन का जलवायु वर्गीकरण लिख रहे हो और उसमें तुमने विश्व का वर्गीकरण दे दिया कोपेन का, जो कोपेन ने दिया था, और उसके बाद तुम भारत भी बना रहे हो, बिहार भी बना रहे हो, तो चर्चा किए बिना जबरदस्ती मत चिपका देना। यदि तुम चर्चा कर रहे हो कि जिस प्रकार कोपेन ने विश्व को जलवायु प्रदेशों में बांटा, उसी प्रकार कोपेन के जलवायु वर्गीकरण को भारत के संदर्भ में भी देखा जा सकता है। ऐसे दो चार पंक्तियां लिखने के बाद ही भारत का मानचित्र बनाओ, ये नहीं कि चलते चलते लास्ट में लटका दिए थोड़ा सा। ठीक है, अब हम इस मुद्दे पे बात करते हैं। बान थ्यूनेन में हमने बात कर ली कौन थे बान थ्यूनेन, कब दिया और मान्यताएं क्या थी, उद्देश्य क्या था, सिद्धांत। अब हम वन बाय वन करके समझ रहे थे। हमने बान थ्यूनेन कौन थे ये देख लिया। पूरा नाम वान थ्यूनेन का जॉन हेनरिक वान थ्यूनेन है, जर्मन भूगोलवेत्ता हैं, कृषि वैज्ञानिक हैं, अर्थशास्त्री भी हैं, टेलीफॉर्म में मैनेजर का काम किया लंबी अवधि तक, कई वर्षों तक, मोर देन ट्वेंटी इयर्स, 26 इयर्स तक काम किया। एंड आफ्टर जो काम किया मैनेजर के रूप में, तो वहां उन्होंने कई सारी समस्याओं से वो रूबरू हुए। कौन सी फसल उगाई जाए तो ज्यादा लाभ होगा, लगान कम देना पड़ेगा और लगान जितना देना होगा, कौन सी, कई समस्याएं थी एक मैनेजर के रूप में इनके सामने कई सारी समस्याएं थी, दुविधाएं थी कि कौन सी फसल उपजाई जाए। देखो दुविधाएं हमेशा होती हैं, छोटे इंसान बड़े इंसान सबके सामने होती हैं, आपके सामने भी दुविधाएं होती हैं। जैसे एक लड़का निखिल मिश्रा सिंह आते रहते हैं चैनल पे, आ, जो जनरल बैच है, वो लिख रहा है कि दुविधा में वो पहले उनका ज्योग्राफी था, फिर ज्योग्राफी के बाद पब एड चेंज किया, फिर पब एड से कुछ और चेंज करेंगे। तो ये परिवर्तन संसार का नियम है और प्रभाव और अभाव के चक्कर में व्यक्ति अपना निर्णय नहीं ले पाता है। हमेशा निर्णय अपना होना चाहिए। आपको पब एड लेना है, ज्योग्राफी लेना है, सब अपनी जगह परफेक्ट है। डिपेंड करता है कि आप किसमें कंफर्टेबल हो। और ये जो बाहरी मान्यताएं हैं ना, बाहरी परसेप्शंस, वो बिल्कुल वैसे ही है जैसे ऑल मैन आर डॉग, ठीक है, वो वैसे ही परसेप्शंस है जो created by the room market, created by the public, जो तुम्हारे दिमाग में फीड कर दिया गया है। सब्जेक्ट कोई खराब नहीं होता। जो मैथिली लेके तैयारी कर रहा है उसका भी सिलेक्शन होता है, और जो मैथ्स ऑप्शनल ले रहा है उसका भी सिलेक्शन होता है, और जो, जो जो डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट लिया है, संस्कृत लिया है, उसका भी सिलेक्शन होता है। बहुत सारे ऐसे को जानता हूं, एक सदानंद सर थे, पाणिनि क्लासेस चलता है यहाँ, संस्कृत ऑप्शनल कैलाश बिहारी सर पढ़ाते हैं, मैं भी उनका छात्र रहा कुछ दिन। तो उनके भाई सदानंद, सदानंद जो हैं, उन्होंने bpsc संस्कृत ऑप्शनल से निकाला, उसके बाद फिर उन्होंने upsc भी संस्कृत ऑप्शनल से निकाल लिया। आप ही आईपीएस हैं, पहले डीएसपी थे, फिर अब आप आईपीएस हैं। मैं बतलाना बस ये चाहता हूं, ऑप्शनल डजंट मैटर, मैटर तुम करते हो, तुम्हारा मानसिक अवस्था करता है कि तुम ऐसे तो नहीं हो कि इतने पैनिक हो गए कि चश्मा माथा पे रखा था और पूरे घर को तितर बितर कर दिया। ध्यान रखना, पैनिक मत होना, पी, जितना पीसफुल तरीके से पढ़ना। इंट्रो याद हो गया? याद नहीं हुआ दो तीन बार सुन लो कि कौन थे वान थ्यूनन, जर्मन भूगोलवेत्ता थे। इसमें से दो पॉइंट याद रह गया, तुम लिख लोगे, ठीक है। और उनका टेलीफॉर्म मैकलेन शहर में, जर्मनी के मैकलेनबर्ग शहर के कृषि क्षेत्र में था। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट पे, कब दिया उन्होंने थ्योरी, जो मॉडल या सिद्धांत उन्होंने दिया, मॉडल या सिद्धांत कब दिया? देखो, सिद्धांत देने के बाद उनको पब्लिश कराना, और जब ये जर्मन है तो पहले जर्मन लैंग्वेज में पब्लिश करवाए होंगे, और जर्मन लैंग्वेज में जर्मन लैंग्वेज से उन्होंने कन्वर्ट किया होगा।
कन्वर्ट किया होगा जर्मन लैंग्वेज से इंग्लिश में, क्योंकि कोई भी सिद्धांत, कोई भी मॉडल किसी भी ज्योग्राफर का कब पॉपुलर होता है? जब दुनिया उसको पढ़ती है। और दुनिया किस लैंग्वेज में पढ़ पाएगी? तो जो वर्ल्ड क्लास लैंग्वेज है उसी में पढ़ पाएगी। यूनिवर्सल लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश है, तो जब इंग्लिश में छपेगा तो पढ़ पाएगी दुनिया, और जब तक इंग्लिश में नहीं छपा होगा दुनिया नहीं पढ़ पाई होगी। तो जब हम इनके थ्योरी की बात करते हैं, इनका जो सिद्धांत है, ठीक है, इनका सिद्धांत जो है, अभी हम नहीं बताएँ कि सिद्धांत क्या है, सिद्धांत तो छोटू सा है, नन्नू सा सिद्धांत है। अभी सिर्फ हम ये बता रहे हैं कि सिद्धांत इन्होंने कब दिया, ईयर जानना जरूरी है। सिद्धांत इन्होंने कब दिया? वान थ्यूनेन ने अपना सिद्धांत दिया। देखो ईयर आपको पहले से मोटा मोटा ईयर पता है कि वान थ्यूनेन का जो टाइम फ्रेम है, कब से कब तक का टाइम फ्रेम है वान थ्यूनेन का, ये आप सबको पता है कि वान थ्यूनेन का टाइम फ्रेम 1783, हम अभी जस्ट लिखे थे, 1783 से लेकर 1850 तक के बीच वान थ्यूनेन थे। ये पॉइंट मैंने लिख दिया है। तो कभी भी 1850 के बाद मत लिख देना, बहुत सारा बच्चा भावुक हो जाता है, उसको याद नहीं रहता और ईयर याद दिक्कत होती है, खास करके जो सिविल के स्टूडेंट है उनको ईयर में ज्यादा दिक्कत होती है। ठीक है, तो ईयर का फ्रेम याद रखना, इसके बीच में तुम खुद सोचना, इसके बीच में एक शब्द तुम खुद सोचना कि वो सिद्धांत उन्होंने बचपन में तो नहीं दिया होगा, 20 साल तक उन्होंने सेवा की जिस क्षेत्र की, उस क्षेत्र में ही उन्होंने अपनी थ्योरी दी। ठीक है, तो उनकी जो थ्योरी आई वान थ्यूनेन की, वो 1826 में आई। John Heinrich von Thunen German समाज शास्त्री भी थे, एक और वर्ड जोड़ना होगा, कृषि प्रबंधक भी थे, कई सारे शब्द और जुड़ रहे हैं, अर्थशास्त्री भी थे, समाज शास्त्री भी थे। आप कहोगे कि विदेशी लोग ऑलराउंडर होते थे, भारत में भी लोग ऑलराउंडर होते थे। समाज शास्त्री भी थे, कृषि प्रबंधक भी थे, मैनेजर का मतलब हिंदी में प्रबंधक, तो प्रबंधक भी थे। आंसर में पूरा परिचय हो ताकि एग्जामिनर को भी लगे कि आप काफी सिस्टमैटिक लिखते हैं। ठीक है, ऐसे पॉइंट में मत लिखना, इसको पैराग्राफ में कन्वर्ट कर देना। छोटा से पैराग्राफ का ये तुम्हारा ईंट है, इसमें थोड़ा सा मसाला डाल के एक फ्रेम बना देना। कब दिया था सिद्धांत? 1826 में। In 1826, von Thunen, John Heinrich von Thunen has given a theory, a model to the world.
तो सवाल उठता है कि क्या केवल मॉडल छाप दिया या कोई किताब लिखा था? He has written a book. उन्होंने एक पुस्तक लिखी 1826 में, उन्होंने एक पुस्तक लिखी और पुस्तक के अंदर उन्होंने ये सिद्धांत लिखा। तो उनके बुक का भी नाम जानना, एक पुस्तक लिखा उन्होंने 1826 में, और पुस्तक का नाम भी बड़ा प्यारा था। पुस्तक का नाम था आइसोलेटेड, जिंदगी भर आइसोलेटेड ही रहे, दी आइसोलेटेड स्टेट। घर छोड़ के, परिवार छोड़ करके लड़का आइसोलेटेड रहा। तो जब आइसोलेटेड रहा तो इसके बुक का नाम भी यही था। क्या नाम था याद रखना, the isolated state. Agricultural state areas के लिए ये टर्म यूज होता है, दी आइसोलेटेड स्टेट। ये इनकी किताब थी। 1826 में वो एक पुस्तक लिखते हैं और पुस्तक का नाम होता है दी आइसोलेटेड स्टेट। और इसी पुस्तक में, ठीक है, इसी पुस्तक में वो अपना ये सिद्धांत देते हैं। इसी पुस्तक में उन्होंने अपना सिद्धांत दिया, अपना सिद्धांत दिया, जिस सिद्धांत को आप कृषि अवस्थिति सिद्धांत के रूप में आप आज जानते हैं, जिसको दुनिया आज कृषि अवस्थिति सिद्धांत के रूप में जानती है, कृषि अवस्थिति मॉडल के रूप में जानती है, जिसके कारण वान थ्यूनेन आज भी जिंदा हैं, जिसकी चर्चा हो रही है। मेरे और तुम्हारे परदादा की चर्चा नहीं हो रही है, क्योंकि उन्होंने कोई मॉडल, कोई थ्योरी रिलेवेंट नहीं दिया, लेकिन उनका कृषि अवस्थिति मॉडल आज भी चर्चा में है और वो मॉडल उन्होंने इसी में दिया था, इसी पुस्तक में दिया था, और उस पुस्तक का नाम है the isolated state. The isolated state याद रहेगा ना, दी आइसोलेटेड स्टेट। अब आइसोलेटेड स्टेट आपको याद रखना है, एक पुस्तक लिखा और इसी पुस्तक में इन्होंने अपना मॉडल दिया, और जिस समय दिया उस समय का भी बड़ा महत्व है प्यारे। जिस समय इन्होंने अपना मॉडल दिया, ये दुनिया का पहला आर्थिक मॉडल था। उस समय किसी ने अपना मॉडल नहीं दिया था। 1826 में इनके द्वारा जो ये मॉडल दिया गया, ये संसार का पहला आर्थिक मॉडल था जो किसी ने दिया हो। ठीक है, संसार का पहला आर्थिक मॉडल था, पहला आर्थिक मॉडल था।
और उस समय मॉडल का चलन ही नहीं था, उस समय मॉडल का प्रचलन ही नहीं था। इस तरीके के गणितीय तरीके से किसी चीजों को एक्सप्लेन करने का उस समय प्रचलन नहीं था। और इन्होंने ये कोशिश की दी आइसोलेटेड स्टेट बना करके इस पुस्तक में इन्होंने अपना सिद्धांत दिया जिसको आप कृषि अवस्थिति मॉडल कहते हो। और क्यों ना दे कृषि अवस्थिति मॉडल, इनको तो पूरा हक है ये मॉडल देने का। जो आदमी खेतों के बीच अपनी जिंदगी गुजार दिया as a manager, isolated state में आइसोलेटेड रह के पूरे एग्रीकल्चर को करीब से देखा, समझा, जाहिर सी बात है कि वो ज्यादा बेहतर लिखेंगे इसके बारे में। तो अब हमने दूसरा लक्ष्य भी हासिल कर लिया कि कब दिया यह सिद्धांत। अब बात यह करनी होगी कि क्यों दिया सिद्धांत, ऐसी क्या आन पड़ी थी दिक्कत, सिस्टमैटिक तरीके से चलेंगे। कब दिया क्लियर हो गया, क्यों दिया, अब ये जानना जरूरी है उद्देश्य, तब हम मान्यताओं पे आएंगे। ये पहले होना चाहिए, मान्यता बाद में होना चाहिए। तो हम मान्यता को इसके बाद पढ़ेंगे, पहले पढ़ेंगे कि उद्देश्य क्या था, इन्होंने सिद्धांत दिया क्यों। ठीक है, पहले अब इसको देखेंगे कि क्यों दिया सिद्धांत, यानी सिद्धांत देने का उद्देश्य क्या था, कब दिया, कैसे दिया, बता दिया आपने। ये देखो, पहले कौन थे बताया, फिर कब दिया बताया, अब सिद्धांत का उद्देश्य क्या था, क्यों दिया इन्होंने सिद्धांत। तो वॉन थ्यूनेन का जो Agricultural Model या वॉन थ्यूनेन का जो एग्रीकल्चरल सिद्धांत है, थ्योरी बोलो या मॉडल दोनों चलेगा। तो सिद्धांत का उद्देश्य क्या था, पर्पस क्या था, इस सिद्धांत को लिखने के पीछे उनका उद्देश्य क्या था, इस पर बात करेंगे। आप इसको इस नजरिए से भी कह सकते हो कि हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्यों दिया सिद्धांत, क्यों दिया। ये आप उत्तर में मत लिखना, ये आपको समझाने के लिए बता रहा हूं क्यों दिया, इसी को उद्देश्य कहते हैं। जब तक आपको कोई जरूरत नहीं, इंसान बड़ा मतलबी जीव है, बहुत मतलबी जीव है, प्राचीन काल से ही हम तुम सब मतलबी। हमें जब तक जरूरत ना हो ना तो हम नमस्ते ना करें किसी को। आप कहोगे हाँ तो फिर क्यों करें, वही बात है, इनको जरूरत क्यों पड़ी है सिद्धांत देने की, कृषि अवस्थिति मॉडल। ये समझ लो सिद्धांत के पीछे का इनका उद्देश्य क्या था। देखो, वॉन थ्यूनेन का मेन पर्पस था, उद्देश्य था कि एग्रीकल्चर में बेनिफिट हो किसान को। वो एक किसान थे और उनको बेनिफिट चाहिए था एग्रीकल्चर में। मैनेजर किस लिए रखते हैं? लॉस दिखाने के लिए मैनेजर रखते हैं या प्रॉफिट दिखाने के लिए? हाँ, जाहिर सी बात है मैनेजर का एक ही काम है, प्रॉफिट बढ़ाना।
एमबीए करके यदि आप स्टाफ रखते हो एमबीए, तो स्टाफ को कह देते हो कि प्रॉफिट दिखाना है। तो एक उद्देश्य तो वान थ्यूनेन का था कि वो ये बताना चाहते थे कि कृषि को यदि बेनिफिशियल बनाना है, अभी वर्तमान में वान थ्यूनेन क्यों रिलेवेंट है, बिहार के लिए वान थ्यूनेन क्यों रिलेवेंट है, यहीं से समझो। बिहार की इकोनॉमी का बैकबोन एग्रीकल्चर है। बिहार के पास agricultural possibilities, agricultural potential highest in the country है। बिहार के पास एग्रीकल्चरल पोटेंशियल, एग्रीकल्चरल जो कृषि संभाव्यता है, कृषि संसाधन है, अपरिमित है बिहार के पास। कृषि संभावना अपरिमित है। पूरे भारत को भी देखा जाए तो एक कृषि प्रधान देश है भारत। और भारत की वर्तमान सरकार ने किसानों की आय दुगना करने के लिए घोषणा भी किया है। हम किसानों की आय दुगना करना चाहते हैं, केंद्रीय स्तर पर पूरे भारत में किसानों की आय दुगना करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि बिहार एक विकसित, सशक्त और ताकतवर राज्य बने। बिहार के पास एकमात्र संभावना, जो सबसे सर्वाधिक संभावना, वो कृषि की है। कृषक आबादी हमारे यहाँ, कृषक आबादी ज्यादा है, हमारे पास कृषि योग्य भूमि ज्यादा है। गंगा का दोनों मैदान, उत्तरी मैदान, दक्षिणी मैदान हमारे पास है, गंगा बीच से गुजरती है। ऐसे में बिहार के संदर्भ में कृषि अवस्थिति सिद्धांत बहुत ही ज्यादा प्रासंगिक है। और भारत के संदर्भ में वर्तमान में जैसा कि भारत सरकार ने घोषणा किया है, भारत सरकार चाहती है कि कृषक के आय दुगने हों, यहाँ पे वान थ्यूनेन रिलेवेंट हो जाते हैं। दो लोगों को एक दूसरे को जानना चाहिए यदि उनके उद्देश्य एक हैं, मंजिल एक है, एक ही मंजिल के मुसाफिर हैं, तो रिलेवेंस तो बढ़ जाता है ना, उनकी प्रासंगिकता बढ़ जाती है कि ठीक है आप बैग देखिएगा, हम बाथरूम से आते हैं, आप भी दिल्ली जा रहे हैं, हाँ हम भी दिल्ली जा रहे हैं, तो फिर आप मेरा बैग देखिएगा, हम आ रहे हैं। जनरल बॉगी का बड़ा अनुभव रहा है जीवन में मुझे, बड़ी लंबी लंबी यात्राएँ मैंने जनरल बॉगी में करी है। ऐसा नहीं कि पैसा कम था इसलिए, बल्कि ऐसा भी था कि मुझे ज्यादा अच्छा लगता था इसलिए। हालाँकि बड़ी कठिनाई होती थी बाथरूम और इधर उधर में, फिर भी खिड़की वाला सीट जो जनरल बॉगी का मजा देता है, वो खिड़की वाला सीट एसी में तो होता नहीं है। मैं बस बताना चाहता हूं कि वान थ्यूनेन के सिद्धांत का मुख्य उद्देश्य था अपनी ही दुविधा और अपने जैसे दूसरे किसानों की एक बहुत बड़ी दुविधा को दूर करना। <laughs> सिद्धांत तो छोटा सा है, लेकिन सिद्धांत के पहले मुझे पूरी उसकी कुंडली खंगारनी, ठीक है। तो वान थ्यूनेन जो है, अब तो आप फॉरवर्ड ले लिए निखिल जी, तो आपका समय नष्ट होगा यहाँ पे, ये ज्योग्राफी वालों की क्लास है, ठीक है, कोई बात नहीं, सुन लीजिए यदि इंटरेस्ट है तो।
पहले भी आप पढ़े होंगे वॉन थ्यूनेन को, बट वॉन थ्यूनेन सपने में नहीं आया होगा। आज के बाद वॉन थ्यूनेन यदि देख लेंगे तो सपने में आएगा वॉन थ्यूनेन। ध्यान से सुनिएगा, चीजें याद हो जाएंगी। मैं लिखाता नहीं हूं और ना ही पीडीएफ देता हूं। तो जो लोग इस लालच में फोन करते हैं, मैं स्पष्टवादी उनको बता देता हूं कि गलत जगह आए हैं आप, गलत पते पे। मैं चीजों को इतनी बार बोलना चाहता हूं ताकि चीजें इधर सेट हो जाए, ठीक है। <laughs> चलिए हम बात कर लेते हैं कि वॉन थ्यूनेन जो है वो चाहते थे, उनके सामने दुविधा क्या थी, एक किसान के सामने क्या दुविधा होती है। किसान के बच्चे हैं हम लोग, हम तो ज्यादा इसको समझेंगे। किसान के सामने दुविधा होती है कि कौन सा फसल उपजाएं। फलानमा गेहूं बुन रहा है, चिल्ला देखे आ, सुने हैं मूंग डाला है इस बार, हम तो मक्का डालेंगे इस बार। तो अब मक्का बुने कि धान बुने कि गेहूं बुने, कौन सा अनाज बोए यदि हमारे पास मिट्टी अच्छा है और सिंचाई की सुविधा भी है। कृषि के लिए आवश्यक यदि दशाएं हमारे पास मौजूद है तो कौन सा फसल हम बोएं, कैसे क्षेत्र में, किस तरह के क्षेत्र में। यदि मान लीजिए कि मेरा खेत, मेरा फार्म शहर के करीब है, देखो मूल उद्देश्य किसानों का होता है लाभ कमाना, ऐसा ये मानते थे। वॉन थ्यूनेन का मानना था कि हम पेट भरने के लिए खेती नहीं करते हैं, क्योंकि फार्म हाउस में रह रहा है तो फार्म हाउस किसका रहा होगा, एक कट्ठा वाले किसान का, भूस्वामी है वो आदमी। ये भी एक पॉइंट जान लीजिए कि वो कोई गरीब गुरुआ नहीं थे कि भाई छोटा सा दो कट्ठा का प्लॉट है उसके पास, ठीक है, भूस्वामी थे वो, भूस्वामी जमींदार आदमी थे, बड़ी जमीन थी उनके पास। तो जिनके पास बड़ा जमीन का प्लॉट होगा वो अपनी खेती क्यों करेगा? जाहिर सी बात है अनाज बेचने के लिए। किसानों के पास धंधा क्या है? अनाज बेचना, गेहूं बेचना, चावल बेचना। मेरी मां भी यही करती हैं, जो अनाज आता है वो बेचती हैं, व्यापारी घर से तौला के अनाज ले जाता है। मैं किसान फैमिली से हूं, मैंने अनाज तौलने में मदद करी है बचपन में। मैंने भुट्टा चुराया, भुट्टा समझते हैं नजंडा मक्का, उसको उसके अंदर जो आ, वेस्ट मटेरियल जिसको जलावन में यूज करते हैं हम उसको बल, बलरी बोलते थे, बलरी हम लोग का लोकल लैंग्वेज है। और उसको हाथ से छुड़ाना होता था मक्के को, मक्के का पूरा कमरा भर जाता था, एक कमरा केवल मक्का मक्का से। तो किसानों के सामने, कृषक के सामने एक चुनौती, एक समस्या तो होती है कि किस तरह का अनाज उपजाएं। यदि किसान ने सही अनाज उपजा लिया जिसका मार्केट में डिमांड ज्यादा है और मार्केट नजदीक है, तो चांदी है किसान की। मार्केट में मान लीजिए अभी अरहर का दाल एकदम टॉप पे चल रहा है, डेढ़ सौ रुपया किलो, दो सौ रुपया किलो, और निकट भविष्य में इसका दाम और बढ़ने वाला है। और मार्केट में मान लीजिए मक्का कोई नहीं पूछ रहा है, और हम यदि बगल में मेरा घर है, मार्केट बहुत नजदीक और हम मक्का उगा रहे हैं और मक्का का डिमांड ही नहीं है, तो हमें कोई प्रॉफिट नहीं होगा। तो एक समस्या, एक चुनौती थ्यूनिन के सामने भी थी, बान थ्यूनिन के सामने भी थी कि बाजार से यदि दूरी बढ़ने लगे तो बाजार से दूरी बढ़ने के साथ साथ कृषि भूमि के उपयोग में परिवर्तन क्यों करना चाहिए और कैसे करना चाहिए, यही उद्देश्य था। मैंने जो पहला इमेज लगाया है उस इमेज को मैंने अलग से लिया भी है, तो मैं उस इमेज पे जाना चाहूंगा। ये रहा, इस, इस इमेज से आप उद्देश्य समझेंगे, इस इमेज से आप उद्देश्य समझेंगे। वान थ्यूनेन का मानना था कि ये जो ब्लू कलर वाला है ये मार्केट है, ये ब्लू कलर वाला क्षेत्र क्या है, मार्केट है। मार्केट जो है उसके एकदम नजदीक में यदि मेरा जमीन है, ये मार्केट है और मेरी जमीन यदि इस सर्किल के अंदर है तो हम सब्जी उगा सकते हैं, धनिया, मिर्ची, साग, पालक, यानी टमाटर, ऐसी चीजें हम यहां कर सकते हैं जिसको मार्केट गार्डनिंग कहते हैं। मार्केट यदि नजदीक है, मार्केट यदि नजदीक है तो हम मार्केट गार्डनिंग करना चाहेंगे, जो हमारे लिए बेनिफिशियल होगा। यदि हम मार्केट नजदीक है तो वान थ्यूनेन का कहना है कि यदि कोई फार्म मार्केट के नजदीक है तो या तो वहां तुम डेयरी खोल लो, जैसे दिल्ली के बगल में भलसुआ डेयरी है, दिल्ली के बगल में झड़ौदा डेयरी है, अब तो ये डेयरी भी दिल्ली में ही आता है। मार्जिनल रीजन जो दिल्ली का है, जो रिंग रोड एरिया दिल्ली का है, दिल्ली के रिंग रोड एरियाज में, दिल्ली के ring road areas, ring road के बाहर वाला एरिया में आपको मार्केट गार्डनिंग भी मिल जाएगा। संतनगर के आगे, ये वजीराबाद संतनगर जो यहाँ पे है, संतनगर के आगे जाएंगे तो यहाँ पे पुस्ता मिलता है, पुस्ता, पुस्ते के उस तरफ खेती होती है, सब्जी उगता है, नाले का गंदा पानी जाता है और उसी गंदे पानी से सींच के पालक उगता है। मैंने उस पालक को उगते देखा, टमाटर उगाते देखा, लौकी, कद्दू, भिंडी सब उगाते देखा, यहीं बगल में। 20 मिनट की दूरी पे बाइक से जाइए, 20-30 मिनट, तो पूरा का पूरा एग्रीकल्चरल एरिया, नत्थूपुरा के आसपास का एरिया, जगतपुर गांव की तरफ का एरिया मिलेगा। What is going on there? वहां के किसान क्या कर रहे हैं? वहां के किसान मार्केट गार्डनिंग कर रहे हैं। That is called market gardening. तो मार्केट और अर्बन सेंटर के नजदीक रहने वाले जमीन पर किस तरह की खेती होनी चाहिए, और मार्केट से जब दूर जाते हैं, मार्केट से दूरी बढ़ने के साथ साथ जो भूमि उपयोग है वो बदलता जाता है। मार्केट से दूर थोड़ी ग्रीन एरियाज डेवलप की जाती है, कुछ ग्रीन एरियाज होते हैं, उस ग्रीन एरियाज को वान थ्यूनेन ने कहा कि ये फॉरेस्ट जोन होता है। ये फॉरेस्ट जोन जो है शहरी क्षेत्र में जहाँ ग्रीन एरियाज लगे हैं वहाँ एग्रीकल्चर पॉसिबल नहीं है शहरी क्षेत्र में, तो वहाँ पे फॉरेस्ट एरियाज कहीं-कहीं डेवलप होते हैं। यहाँ भी है जमुना बायोडाइवर्सिटी फॉरेस्ट, दिल्ली के इर्द गिर्द जमुना बायोडाइवर्सिटी फॉरेस्ट। अब इस फॉरेस्ट एरिया के बाद शुरू होता है फूड ग्रेन और फील्ड क्रॉप। और फूड ग्रेन और फील्ड क्रॉप जिस एरिया में होता है, जो ये गेरुआ कलर से दिखाया गया है, इसी एरिया में रहते थे कौन? वान थ्यूनेन। वान थ्यूनेन का जो फार्म हाउस था शहर के मार्जिनल रीजन के बाद, यानी ग्रेन्स और फील्ड क्रॉप एरिया में रहते थे। और उनका मानना था कि जो बहुत दूर होता है वहाँ रेंचिंग होती है, जो घास के मैदान वाले रीजन होते हैं, घास के मैदान वाले रीजन में पशुपालन होता है, लाइव स्टॉक रेंचिंग होता है। ये उनकी जो, इनका जो कॉन्सेप्ट था, ये जो उनका कॉन्सेप्ट था, ये कॉन्सेप्ट उसके उस समय के शहर पर आधारित था। उस समय का जो मैक्लेनबर्ग शहर था ऐसा ही था। मैक्लेनबर्ग शहर में मार्केट था, मार्केट के बाद डेयरी फार्मिंग होती थी, मार्केट गार्डनिंग होती थी, उसके बाद फॉरेस्ट था, फॉरेस्ट के बाद फूड ग्रेन एरिया था, यानी खेत थे जहाँ अनाज उपजता था, उसके बाद लाइव स्टॉक रेंचिंग। कुछ बच्चों को ये नहीं पता होगा लाइव स्टॉक रेंचिंग क्या है। लाइव स्टॉक रेंचिंग है भेड़ बकरी पालने वाला क्षेत्र। भेड़ पालो, बकरी पालो, ऊंट पालो, गाय माल पालो, एक बड़ा सा बाड़ा लगा दो और बाड़े में सारा रहेगा और वहीं चढ़ाओ, यानी चारागाह वाला रीजन। तो क्यों दिया सिद्धांत? फिर से वहीं आते हैं। मेन मुद्दा तो है आंसर लिखने सिखाना, वान थ्यूनेन तो समझ में आ ही जाए। तो वान थ्यूनेन ने ये जो सिद्धांत दिया, सिद्धांत देने के पीछे वान थ्यूनेन का एक प्रश्न था। वान थ्यूनेन के दिमाग में प्रश्न था, उसी प्रश्न का उत्तर तलाशा। इसको बोलते हैं रिसर्च क्वेश्चन। जब भी हम कोई आर्टिकल लिखते हैं, जब भी हम कोई जर्नल में आर्टिकल देते हैं लिख के, पेपर लिख के देते हैं एज ए पीएचडी स्कॉलर और एमफिल स्कॉलर, तो हम, हमसे, हमें ना टॉपिक दिया जाता है, टॉपिक के बाद रिसर्च क्वेश्चन दिया जाता है। तो what was the research question of Von Thunen? उनका क्वेश्चन था, central question of the theory, research question of the theory थी कि बाजार से दूरी बढ़ने के साथ साथ कृषि के भूमि, कृषि भूमि के उपयोग में परिवर्तन क्यों और कैसे होता है। यही उनका रिसर्च क्वेश्चन था, यही इसी को जानना उसका उद्देश्य था। तो जो उनका मूल प्रश्न था कि बाजार से दूरी बढ़ने के साथ साथ, बाजार से दूरी बढ़ने के साथ साथ कृषि भूमि उपयोग में, कृषि भूमि उपयोग में परिवर्तन क्यों और कैसे होता है? इसी प्रश्न का उत्तर तलाशने की कोशिश है पूरा का पूरा थ्योरी। इसी प्रश्न के उत्तर को तलाशा है वॉन थ्यूनेन ने। वो जानना चाहते थे, थ्यूनेन जो थे, थ्यूनेन यही इसी क्वेश्चन को तलाशना चाहते थे और थ्यूनेन जानना चाहते थे, उत्तर जानना चाहते थे कि बाजार से जैसे जैसे दूरी बढ़ती है तो बाजार से दूरी बढ़ने के साथ साथ कैसे भूमि, कृषि भूमि, कृषि भूमि का जो उपयोग है, बाजार से दूरी बढ़ने के साथ साथ कृषि भूमि का जो उपयोग है, कृषि भूमि का उपयोग, इसमें परिवर्तन क्यों होता है, कैसे होता है, यही उनका मूल, इसी को जानना उनका मूल उद्देश्य था। अब दो बातें और हम मैं आपसे करूंगा और चीजें समझ में आ जाएंगी आपको। इन्होंने उन क्या किया, दो प्रारूप ले लिया, दो केस ले लिया, केस वन और केस टू ले लिया, और दोनों केस में कुछ फसल ले लिए, कुछ अनाज ले लिए, एक्स फसल और वाई फसल। नाम नहीं दिया उन्होंने फसल का, एक्स फसल, वाई फसल, मार्केट से डिस्टेंस। पूरे मॉडल में यही तीन चीज घूमेगा। इनके पूरे मॉडल में तीन चीजें मिलेंगी, एक्स फसल, वाई फसल, दोनों फसल में से क्या उगाएं और मार्केट से डिस्टेंस के अकॉर्डिंग किसको प्रोडक्ट प्रोड्यूस करना ज्यादा जरूरी रहेगा, किस तरह से यूज करें हम भूमि का, कैसे यूज करें और क्यों हम उसमें यही उगाएं कि कोई खास फसल उगाएं। तो कुल मिलाकर के वॉन थ्यूनेन के सिद्धांत का जो मूल उद्देश्य था, वॉन थ्यूनेन जो सिद्धांत दिया उन्होंने, उनके सिद्धांत का मूल उद्देश्य था कि बाजार से दूरी बढ़ने के साथ साथ, बाजार केंद्र से दूरी बढ़ने के साथ साथ कृषि के भूमि के उपयोग में किस तरह का परिवर्तन होता है, करना चाहिए और क्यों करना चाहिए। अब कृषि भूमि का उपयोग मतलब कौन अनाज उपजाएं, कृषि भूमि का उपयोग का मतलब क्या, कौन अनाज उपजाएं या अनाज उपजाना छोड़ के हम वहां पशु पालने लगे, क्या करें।
अब इसी को स्पष्ट किया है उन्होंने, और कुल मिलाकर के जो उन्होंने थ्योरी दी उस थ्योरी में उन्होंने आ, पूरे एरियाज को छह पेटियों में बांट दिया। अच्छा पेटी बांटा, कृषि पेटी। पहली पेटी में यदि जमीन है तो वहां पे ऐसा सामान उगाइए, दूध, साग, सब्जी उगाइए, मार्केट गार्डनिंग कीजिए। और दूसरी पेटी में यदि आपका जमीन है तो वहां आप ईंधन का लकड़ी, इमारती लकड़ी, जंगली एरिया वाला काम करिए। और तीसरी पेटी का जो यदि जमीन है तो वहां आप अनाज उगाइए, वहां पर जमीन परती मत छोड़िए, वो बहुत फर्टाइल जमीन मिलेगा आपको। और चौथी पेटी में है तो तीसरी और चौथी पेटी में एकदम जम के खेती कीजिए। तीसरी, चौथी, पांचवी, पांचवी पेटी तक को उन्होंने कहा कि ये पांचवी पेटी तक वाला, तीसरी, चौथी और पांचवी पेटी अनाज की पेटी है। और जो छठी पेटी है उसको उन्होंने कहा कि ये पशुचारण वाली पेटी है। छठी छठी पेटी जो है ये पशुचारण वाली पेटी है। मतलब यहां पर आप एनिमल हस्बेंड्री कीजिए, लाइव स्टॉक रैंचिंग कीजिए, इन क्षेत्रों में चारागाह वाला क्षेत्र है। तो तीन पेटी यानी टोटल सिक्स पेटी में बांटा उन्होंने भूमि उपयोग का प्रारूप बताने के लिए। तो अब हम क्यों वाला मुद्दा तो थोड़ा थोड़ा समझा दिया आपको। क्यों क्यों मैं आपने देख लिया, क्यों यानी उद्देश्य। तो वान थ्यूनेन का मूल उद्देश्य था भूमि उपयोग को बताना, और भूमि उपयोग को कृषि भूमि उपयोग, केवल भूमि उपयोग लिखेंगे तो अन्याय होगा। उनका मूल उद्देश्य था कृषि भूमि उपयोग, लैंड यूज, जो एग्रीकल्चरल लैंड यूज है, इस उपयोग को स्पष्ट करना, ठीक है, स्पष्ट करना। और इसके अलावा और भी उद्देश्य थे, चार पांच उद्देश्य, चार पांच उद्देश्य था उनका। एक उद्देश्य था कि ये बतलाना कि मार्केट से जितनी दूरी है क्षेत्र की, उसके अकॉर्डिंग वो अनाज चुने, कौन सा अनाज उगाएं, कौन सा फसल उगाएं। एक दूसरा था कुछ लगान से संबंधित भी उनकी बातें थी। लगान से संबंधित मतलब दरअसल जब वो फार्म में काम कर रहे थे तो बरसों का एग्रीकल्चरल डाटा उनके पास था, आंकड़े उनके पास थे लाभ और नुकसान के। तो वान थ्यूनेन ने जो उनका मान्यताएं बनी, जो उनके परसेप्शंस बने, इसी के आधार पर बने, ठीक है, इसी के आधार पर बना जो उनका आंकड़ा था। तो मूल उद्देश्य उनका था कि उन्हीं आंकड़ों के आधार पर किसानों को यह समझा दूं कि वो अपने कृषि क्षेत्र में क्या उपजाएं, और क्यों उपजाएं, ठीक है, क्या क्यों, ये सब आंसर ढूंढना था, क्यों उपजाएं, इसके पीछे उन्होंने लॉजिक देने की कोशिश की। तो मेन आप ये सारी चीजें मत लिखना, बस सिर्फ ये लिख देना, ये वाला पॉइंट। उद्देश्य में ज्यादा डालने से कुछ भी फायदा नहीं है। अब आते हैं मेन मुद्दे पे, जो हमारा इंट्रो था, इंट्रो में हमने आपको सारी बातें कर दी। अब मेन मुद्दा है मान्यताएं, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है। यहां से आपका इंपॉर्टेंट सेक्शन शुरू हो जाता है। उद्देश्य पे ज्यादा फोकस नहीं करना, बस एक उद्देश्य, मेन उद्देश्य, मूल उद्देश्य बता दिया, एक क्वेश्चन का जवाब ढूंढना। अब हम देखेंगे मान्यताएं क्या थी, ठीक है। कोई भी सिद्धांत देने के पहले एक परसेप्शन, एक मान्यताएं जरूर होती है। तो इस सिद्धांत के पीछे जो मान्यताएं थी, ठीक है, क्या मान्यताएं थी, इसको समझते हैं। यानी वान थ्यूनेन के सिद्धांत की मान्यताएं या वान थ्यूनेन की मान्यताएं। मान्यताएं का मतलब क्या होता है? एजम्पशन। आप परसेप्शन समझ सकते हैं, मान्यताएं। और मान्यताएं किस पर आधारित होती हैं? मान्यताएं आपके एक्सपीरियंस पर, आपके पास उपलब्ध, आपके साथ जो हुआ है, आपका जो अनुभव है, व्यक्तिगत अनुभव जो होता है, उस पर आधारित होता है मान्यता। जैसे मान लीजिए व्यक्तिगत रूप से मैंने अभी बताया ना कि आपको किसी ने धोखा दिया है, तो आपने मान्यता बना लिया कि सब धोखेबाज ही होते हैं। तो मान्यताएं अनुभव और अपना व्यक्तिगत अनुभव पर बनता है। तो वान थ्यूनेन की क्या मान्यताएं थी जिन पर उनका सिद्धांत टिका है? पहला जो एजम्पशन था वान थ्यूनेन का, पहली जो मान्यता थी वान थ्यूनेन की, मान्यताओं को ध्यान से सुनिएगा, मान्यता थी वो एक ऐसे प्रदेश की कल्पना करते हैं। वान थ्यूनेन सबसे पहले एक ऐसे आइसोलेटेड प्रदेश की कल्पना करते हैं, यानी वो आइसोलेटेड रीजन की कल्पना करते हैं, आइसोलेटेड रीजन की कल्पना करते हैं। इस पर आलोचना भी होगा, मान्यताओं को समझोगे तभी आलोचना कर पाओगे, एजम्पशंस किसी का समझोगे तभी उसके सिद्धांत का क्रिटिसाइज, क्रिटिसाइज कर पाओगे, आप उस पर तुम कंक्लूजन निकाल पाओगे। तो पूरे, पूरे किसी भी सिद्धांत, किसी भी मॉडल, चाहे वेबर का औद्योगिक अवस्थिति मॉडल हो, चाहे फिर आगे जाकर के क्रिस्टॉलर की थ्योरी हो, किसी की भी थ्योरी, मैकाइंडर की थ्योरी हो, हर्बर्ट मैकाइंडर की या माल्थस की या स्पाइकमैन की, किसी की भी थ्योरी हो, सबसे ज्यादा फोकस, इवन वेगनर की थ्योरी क्यों ना हो, मान्यताएं गलत, यदि मान्यताओं में कमी ढूंढ लिया तो सिद्धांत के आलोचना का सर्टिफिकेट तुमको मिल जाएगा। तो मान्यताओं पे ज्यादा फोकस करना। पहली मान्यता क्या थी उनकी? पहली मान्यता वान थ्यूनेन की थी। वान थ्यूनेन ने दुनिया का पहला इकोनॉमिक मॉडल दिया। वान थ्यूनेन ने दुनिया का यह पहला इकोनॉमिक मॉडल दिया, इनसे पहले कोई इकोनॉमिक मॉडल नहीं आया था। तो उनके इस इकोनॉमिक मॉडल का पहली एजम्पशन क्या था? पहला एजम्पशन था एक ऐसा नगर जो आइसोलेटेड है, एक आइसोलेटेड नगर की कल्पना की, प्रदेश की जगह नगर लिखो, एक आइसोलेटेड नगर की कल्पना की, एक ऐसा नगर जिसमें मार्केट है, एक ऐसा नगर जिसमें अर्बन सेंटर है। उसने एक नगर की कल्पना की और ऐसा माना कि उस नगर के चारों ओर विस्तृत कृषि क्षेत्र है। सोचो कि झीलों का शहर हो और झील के बीच में तुम्हारा घर हो, टाइप वाला फीलिंग लेना है यहाँ पे। वो अपनी बात को बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से रखते हैं। उन्होंने कहा कि यदि मान लें हम कि एक आइसोलेटेड नगर है और उस नगर के चारों तरफ, ऐसा आइडियल मिलता नहीं है ऐसा नगर, उस नगर के चारों तरफ, चारों ओर विस्तृत कृषि क्षेत्र है जिसमें गार्डन वार्डन, चारागाह वारागाह सब शामिल है। तो ये उन्होंने इमेजिन करवाया कि सोचो कि आइसोलेटेड नगर हो और नगर के चारों ओर कृषि क्षेत्र हो। यानी वॉन थ्यूनेन का मॉडल ऐसे नगर पे लागू होगा जिसके चारों ओर कृषि क्षेत्र हो। जैसा कि इस डायग्राम से भी पता चलता है कि ये वॉन थ्यूनेन का वो इमेजिनरी नगर है, ये वॉन थ्यूनेन के सपनों का नगर है, ठीक है। उनके सिद्धांत इसी से, इसी नगर पर आधारित हैं। ये वॉन थ्यूनेन के वो मान्यता का नंबर वन पहली मान्यता है कि सोचो कि एक ऐसा आइसोलेटेड नगर हो जिसके चारों तरफ विस्तृत कृषि क्षेत्र हो, जिसके चारों तरफ विस्तृत कृषि क्षेत्र हो। ये गार्डन कृषि क्षेत्र है, ये जंगल भी एक क्षेत्र है, ये अनाज उगने वाला क्षेत्र है, ये चारागाह वाला क्षेत्र है, खाली जमीन ही जमीन है, नगर इतना छोटा सा। तो वॉन थ्यूनेन की पहली मान्यता क्या है? वॉन थ्यूनेन की पहली मान्यता है कि उन्होंने ये कल्पना किया उन्होंने कि एक आइसोलेटेड नगर है, उन्होंने एक आइसोलेटेड नगर की कल्पना की और उस नगर के चारों ओर एक विस्तृत कृषि क्षेत्र की कल्पना की। उन्होंने मान लिया कि एक विस्तृत कृषि क्षेत्र है जिसमें अलग-अलग प्रकार की कृषि हो रही है, ठीक है, अलग-अलग प्रकार की कृषि हो रही है और यह नगर इस विलग प्रदेश के कृषि उत्पादन की खपत का एक बाजार है। यानी चारों तरफ जो उपज रहा है नगर के, इस, इसके ठीक बाद ये डायग्राम बनेगा, मान्यताओं के ठीक बाद ये डायग्राम बनेगा, या फिर आप मान्यता के साथ ही डायग्राम बना सकते हो। पहली मान्यता, चारों मान्यता, पांचों छठों मान्यता लिख के वही डायग्राम बना सकते हो कि सपनों का एक नगर बना दो, आइसोलेटेड नगर, ठीक है, सपनों का एक नगर बना दो, उनका काल्पनिक नगर बना दो कि ये उनका नगर है, आइसोलेटेड, आइसोलेटेड टाउन नगर है, अर्बन एरिया है, और इसके चारों तरफ ये जो रीजन है, एक सर्कल बनाने की जरूरत नहीं है, बस केवल ये चारों तरफ पॉइंट डाल दो और इसमें लिख दो विस्तृत कृषि क्षेत्र है ये, ठीक है, विस्तृत कृषि क्षेत्र है इनके चारों तरफ। हालांकि वो जो डायग्राम पीछे बना है वही है ये डायग्राम, बस मैं समझाने के लिए ले रहा हूं, ये उनकी मान्यता है। वो ये भी मानते हैं कि इस कृषि क्षेत्र से जो उत्पादन होता है और उस पूरे उत्पादन की खपत इस नगर में हो जाती है। इस कृषि क्षेत्र से जो उत्पादन होता है, जो कुछ भी इस कृषि क्षेत्र में उपजता है, उस उपज की पूरी खपत कहां हो जाती है? उत्पादन की खपत इसी नगर में हो जाती है। इसी के साथ इस कृषि क्षेत्र के उत्पादन की खपत, उत्पादन की खपत इस नगर में हो जाती है, इस नगर में हो जाती है। पहली दूसरी मान्यता है ये इस नगर में हो जाती है उत्पादन की खपत। अब अगली बात पे आते हैं, दूसरी मान्यता क्या है? ऐसा संभव नहीं है कि एक नगर के चारों तरफ विस्तृत भूभाग हो। नगर अलग-अलग प्रकार के विश्व में होते हैं, अलग-अलग प्रकार के नगर में। दिल्ली जैसे नगर में चारों तरफ कहां से खोजें हम विस्तृत भूभाग कृषि क्षेत्र? बगल में सटा हुआ दूसरा टाउन, तीसरा टाउन, चौथा टाउन, टाउन पे टाउन सटा है, एनसीआर बढ़ता जा रहा है, कंक्रीट फॉरेस्ट बढ़ रहा है। लेकिन ये तो जन्मे ही रहे उस समय जब जनसंख्या उतनी थी नहीं। अब सत्रह सौ तिरासी में तुम जन्मोगे बाबा तो दो पैसा में जलेबी दो किलो मिलेगा तुमको। हमारे बाबा जो थे ना, जब भी मूड में आते थे तो हमको यही सुनाते थे, हमारा टाइम में ना बेटा एक चौवन्नी केकरो पास रहे रहे तो बहुत अमीर होए रे, पांच पैसा के जलेबी आवे रहे तो दो पैसा के ही आवे रहे। तो उस जमाने में पॉपुलेशन कम था तो ऐसे नगर की कल्पना आसान थी। वर्तमान समय में तो इस कृषि क्षेत्र में कॉलोनी बसती जा रही है। हैशटैग वजीराबाद, हैशटैग संतनगर, बुरारी, ये सब पहले कृषि क्षेत्र था, आज यहाँ पे बिल्डिंग फॉरेस्ट बन गया, कंक्रीट फॉरेस्ट बन गया। तो अब शहरों के चारों तरफ के कृषि क्षेत्र पॉसिबल नहीं है। अब ऐसा आइसोलेटेड टाउन मिलना आ, सिर्फ एक यूटोपियन वर्ल्ड में ही पॉसिबल है, रेयर केस में ही पॉसिबल है। That is not possible now. But तू बोल कि लब तेरे आजाद हैं वाली बात है। उस समय उन्होंने बोला था और उस समय यह ज्यादा प्रासंगिक था क्योंकि जनसंख्या दुनिया की उतनी थी नहीं, पॉपुलेशन कम था, तो जहां कहीं भी नगर थे, नगर के चारों ओर ऐसे विस्तृत भूभाग कृषि क्षेत्र मिल जाते थे। दूसरी मान्यता क्या थी? दूसरी मान्यता ये, ये भी थी कि इस कृषि क्षेत्र में उत्पादित उत्पादन का पूरा संपूर्ण खपत उसी नगर में होता है, किसी और नगर में बेचने के लिए किसान नहीं जाते हैं। ये एक मान्यता थी। एक तीसरी मान्यता पे अब चलते हैं। नेक्स्ट, तीसरी मान्यता क्या थी?
तीसरी मान्यता पे वो कहते हैं कौन? वान थ्यूनेन। वान थ्यूनेन की तीसरी मान्यता देख लेंगे, ठीक है। थर्ड मान्यता थी, ये सेकेंड मान्यता थी भाई। तीसरी मान्यता थी कि जो ये क्षेत्र है इसमें सभी जगह प्राकृतिक वातावरण एक समान है, समस्त क्षेत्र की प्राकृतिक वातावरण एक समान है, एक जैसा वर्षा होता है इस विस्तृत क्षेत्र में, प्राकृतिक वातावरण समान, एक जैसे सिंचाई की सुविधा समान है, यानी नेचुरल फिनोमिना जो है सभी जगह एक समान है, कोई उसमें चेंजेस, कोई परिवर्तन नहीं है। चौथी मान्यता थी इनकी, ये भी इस, इसी सब की आलोचना होनी है। आलोचना मान्यताओं की होती है, सिद्धांत की बहुत कम होती है। चौथी जो मान्यता, पहली मान्यता थी एक आइसोलेटेड नगर की कल्पना वो करते हैं और उस नगर के चारों ओर विस्तृत कृषि क्षेत्र की कल्पना करते हैं। दूसरी मान्यता थी कि वो ये मानते हैं कि इस कृषि क्षेत्र में जो भी उत्पादन होता है, उत्पादन का पूरा खपत इसी नगर में होता है, किसान किसी अन्य नगर में अपना उत्पाद बेचने नहीं जाते, अन्य नगर में उत्पाद बेचना नहीं जाते, ये वो मानते थे। बहुत ओपन टाइप ऑफ थ्योरी नहीं है इनकी, एकदम क्लोज थ्योरी है। उसके बाद वो ये भी मानते हैं, नेक्स्ट पॉइंट मानते हैं कि जो भौगोलिक दशाएं जो आवश्यक फसलों के लिए है वो वहाँ मौजूद है। ठीक है, फसलों के लिए जो फसल इस क्षेत्र में उगते हैं, फसलों के लिए जो आवश्यक भौगोलिक दशाएँ हैं, फसलों के लिए जो आवश्यक भौगोलिक दशाएँ हैं, जैसे वर्षा की मात्रा, तापमान, ये सब के सब इस क्षेत्र में मौजूद है। ऐसा वो मानते हैं कि फसलों के लिए जो आवश्यक भौगोलिक दशाएँ हैं वे यहाँ मौजूद हैं। ऑप्टिमम, अनुकूल स्थिति की कल्पना करते हैं जो वर्तमान में संभव नहीं है। एक आदर्श स्थिति की कल्पना करते हैं जो वर्तमान में संभव नहीं है। तो फसलों के लिए आवश्यक भौगोलिक दशाएँ, जो फसलों के लिए आवश्यक जो भौगोलिक दशाएँ हैं वे यहाँ मौजूद हैं। पांचवा एजम्पशन क्या है? एजम्पशन पर ध्यान देना। पांचवा एजम्पशन है इनका, फिफ्थ एजम्पशन ये कहते हैं कि इस प्रदेश में नगर के अतिरिक्त श्रेष्ठ ग्रामीण आबादी हो। जो प्रदेश है, इस प्रदेश में केवल जो नगरीय क्षेत्र है, नगरीय क्षेत्र सीमित है, नगरीय क्षेत्र के आसपास विस्तृत ग्रामीण आबादी रहती हो, यानी नगरीय क्षेत्र छोटा सा हो, केवल मार्केट जैसा, अर्बन सेंटर जैसा, और उसके आसपास विस्तृत ग्रामीण आबादी एक रहती हो, तभी तो कृषि कौन करेगा? एक ग्रामीण आबादी जो इसके आसपास रहती हो वही कृषि करेगा। तो उसके बाद ये ये भी कहते हैं कि नगरीय क्षेत्र के आसपास विस्तृत ग्रामीण आबादी हो, ठीक है। उसके बाद क्या कहते हैं ये छठा पॉइंट एजम्पशन में, एजम्पशन सिद्धांत बहुत छोटा सा है, एजम्पशन इंपॉर्टेंट। छठा पॉइंट ये कहते हैं कि यहां पे एक ही प्रकार का साधन यानी घोड़ा गाड़ी चलता हो। परिवहन के मामले में ये कहते हैं कि परिवहन के साधन का, परिवहन का एक, एक ही साधन उपलब्ध हो या प्रचलित हो, उपलब्ध हो के जगह पे उपलब्ध हो के साधन प्रचलित हो, जैसा कि उस समय प्रचलित था, उनके टाइम पे घोड़ा गाड़ी प्रचलित था। तो जो भी माल लोड अनलोड होता था उनके फार्म हाउस से, वो घोड़ा गाड़ी था। तो उन्होंने यह मान लिया कि भविष्य में भी कृषि इसी घोड़े गाड़ी से होगी, ट्रक और मालगाड़ी की कल्पना ही नहीं की उन्होंने। तो उनका जो सिद्धांत है बस घोड़ा गाड़ी के आधार पर ही वो ट्रांसपोर्ट कॉस्ट निकालते हैं। उनका जो ट्रांसपोर्टिंग कॉस्ट है, अनाज ढुलाई का कॉस्ट, वो घोड़ा गाड़ी पर आधारित है। तो back dated type of concept यहां से भी पता चलता है। तो परिवहन का एक ही साधन पॉपुलर है, मौजूद है, ठीक है। परिवहन का एक ही साधन प्रचलित हो उस क्षेत्र में। मैंने पहले बोला ना, मान्यता का मतलब क्या? मान्यता का मतलब कि सोचो कि झीलों का एक शहर हो और लहरों पर अपना एक घर हो टाइप। वैसे ही इन्होंने सोचा, इन्होंने सोचा सोचो कि एक आइसोलेटेड नगर हो और उस नगर के चारों ओर खुली जमीन ही जमीन हो और उन जमीनों में खेती होती हो और खेती के लिए जितनी अनुकूल दशाएं हैं वो सब वहां मौजूद हो, और क्या कहें तुमको कि जितना भी अनाज उपजता हो वो सब नगर वाला चट कर जाता हो, यानी नगरे में बिकता हो, कहीं और ले जाके बेचने की जरूरत ना हो। और तो और उस खेत वाले क्षेत्र से शहर तक अनाज ढोके लाने के लिए बस एक ही परिवहन का साधन सब लोग यूज करता हो, तभी मेरा सिद्धांत सब पे लागू होगा ना। इसलिए वो घोड़ा गाड़ी ही है था उस समय, तो घोड़ा गाड़ी जैसा एक जैसा ट्रांसपोर्टिंग कॉस्ट हो, ठीक है। बैलगाड़ी भैंस गाड़ी की उन्होंने कल्पना नहीं की, सिर्फ घोड़े गाड़ी की कल्पना की। आपकी कल्पना आपके इर्द गिर्द जो परिवेश है उससे दूर बड़ी कल्पना आप कर नहीं पाते, इतना स्वतंत्र आप सोचते नहीं, आप दबाव में आ जाते हैं, तो आपकी कल्पना आपके परिवेश की उपज होती है।
आपके सपने, आपकी कल्पना आपके परिवेश की उपज होती है। तो ये, ये भी इंसान है, मानव मानव विज्ञान से बाहर थोड़ी जाएगा। इसने अपने इर्द गिर्द घोड़ा गाड़ी देखा तो इसको घोड़ा गाड़ी ही लगा कि वही परिवहन का साधन है। इसके अलावा परिवहन, परिवहन व्यय दूरी और भार के अनुपात में बढ़ता हो। इसने यह भी कल्पना किया कि किसान का मुनाफा अनाज को शहर तक पहुंचाने पे डिपेंड करता है और अनाज शहर तक पहुंचेगा मार्केट तक परिवहन के साधन से। तो परिवहन का जो खर्च होना चाहिए उस खर्च का एक निश्चित अनुपात होना चाहिए, यानी परिवहन खर्च में वृद्धि यदि हो तो वृद्धि वो दूरी के और वजन के मुताबिक हो, ठीक है, दूरी और वजन के मुताबिक, वजन के अनुसार बढ़ता हो। और एक फिक्स रेट की कल्पना की, जैसे किलोमीटर फिक्स होता है ना कि छह किलोमीटर पर छह रुपया पर kilometre auto charge in Delhi, वैसे ही इन्होंने परिवहन खर्च में वृद्धि के लिए इन्होंने जो कल्पना किया, ठीक है, कि दूरी और वजन के अनुसार परिवहन खर्च में वृद्धि होगी और बढ़, वृद्धि होती हो, बढ़ता हो, है नहीं हो, ये कल्पना कर रहा है ना, ये कल्पना वाला पार्टी है, अभी इमेजिन कर रहा है। एक ऐसा क्षेत्र जहां ये सारे शर्त टर्म एंड कंडीशन पूरे होते हो तो वो सिद्धांत देगा। मान्यताएं ही सिद्धांत की जननी है। सिद्धांत जो भी दिए गए हैं वो मान्यताओं पर आधारित होते हैं, एजम्पशंस पे। अगला एजम्पशंस क्या दिया उन्होंने कि परिवहन व्यय दूरी और भार के अनुपात में बढ़ता हो। और उसके बाद उन्होंने कहा कि बांथ्यूने ने कहा कि जिस किसी भौगोलिक प्रदेश में ये सारी शर्तें पूरी होंगी उसी प्रदेश में मेरा कृषि स्थानीकरण का ये जो संकेंद्रीय वलय सिद्धांत है, दरअसल उन्होंने जो सिद्धांत दिया है वो संकेंद्रीय वलय सिद्धांत दिया है। संकेंद्रीय वलय सिद्धांत कैसा सिद्धांत? अब हम सिद्धांत पे आ जाएंगे, मान्यताएं यहीं तक है, सात मान्यताएं हैं। अब ये मान्यताएं, ये, ये सभी मान्यताएं जहां पूरी होंगी, सभी मान्यताएं जहां पूरी होंगी, जहां पूरी होंगी वहीं पर थ्यूनेन महोदय ने कहा कि वहीं थ्यूनेन महोदय का संकेंद्रीय वलय सिद्धांत, जिसको उन्होंने कृषि अवस्थिति सिद्धांत कहा, जिसको उन्होंने क्या नाम दिया, कृषि अवस्थिति सिद्धांत नाम दिया, लागू होगा।
यानी कृषि अवस्थिति सिद्धांत एक कैसा सिद्धांत है? संकेंद्रीय वलय सिद्धांत है। अब संकेंद्रीय का मतलब क्या है? एक ही केंद्र पे अलग अलग सर्कल बन रहा हो। इन सारे सर्कल का केंद्र कौन है? ये है। इसका ये, इसका भी केंद्र है, इसका भी केंद्र है, इसका भी केंद्र है और इसका भी केंद्र है। एक ही केंद्र है सभी वलय का। और यहाँ ये केंद्र क्या है? ये नगर है, अर्बन सेंटर। चाहे वो सर्किल मार्केट गार्डनिंग और डेयरी प्रोडक्ट का हो, चाहे सर्किल फॉरेस्ट वाले का हो, चाहे circle food grain productive areas का हो, चाहे सर्किल जो है वो चारागाह का क्यों ना हो, इस सब का केंद्र, इन सब का माल पानी कहाँ पे बिकता है जाके? इसी अर्बन सेंटर पर, अर्बन सेंटर या मार्केट पर। So market is centre, market ही केंद्र है और बाकी जो कृषि क्षेत्र है वो वलय है। तो कृषि अवस्थिति सिद्धांत जो दिया उन्होंने, उन्होंने कृषि अवस्थिति सिद्धांत जिनको कहा, ये संकेंद्रीय वलय सिद्धांत है। और कैसा केंद्र है? ऐसा। ये नंबर वन जो है ये केंद्र है, नंबर वन जो है ये केंद्र है, जहां पे मैं लिख रहा हूं ये केंद्र है। और इसी केंद्र, इसी केंद्र में, इसी केंद्र के चारों ओर ये सारे वलय हैं। चार वलयों की बात की उन्होंने, इन चारों वलयों का केंद्र बताया मार्केट को, नगर को, अर्बन सेंटर को, अर्बन सेंटर नगर इसी को। और उन्होंने कहा नगर के चारों तरफ ग्रामीण आबादी रहती है। ये जो ग्रामीण आबादी रहती है, इस ग्रामीण आबादी ने यहाँ गार्डन लगा रखा है। पालक सब्जी, खीरा, ककड़ी, बतिया उगाते हैं यहाँ पे, मिर्चा, धनिया एक्सेट्रा। और यहीं वो भैंसिया पालते हैं और यहीं वो गैया पालते हैं। जो उनके डेली यूज की गैया भैंसिया है वो यहाँ पलती है। अब तुम्हारे मन में यह सवाल उठ रहा होगा कि मिस्टर वान थ्यूनेन, ये तुमने फॉरेस्ट क्यों लगाया वे यहाँ पे? किसी के मन में ऐसा सवाल आया क्या? किसी के मन में ऐसा सवाल आया क्या कि फॉरेस्ट क्यों लगाया यहाँ? वान थ्यूनेन ने अपने एक वलय में, एक रिंग में फॉरेस्ट क्यों लगाया? लिखो जरा कमेंट सेक्शन में, तुम्हारी मेंटल स्टैंडर्ड भी चेक करना जरूरी है बीच बीच में। बताओ जरा ये फॉरेस्ट क्यों दिया वान थ्यूनेन ने? जल्दी लिखो फास्ट। वान थ्यूनेन सेकंड जो सर्कल लेता है, क्या क्यों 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 दिया बलय, बलय क्यों, बलय क्यों बनाया सेकंड बलय में ये फॉरेस्ट क्यों बनाया?
मैं बताता हूं क्यों बनाया। एक बार वर्तमान से भूतकाल में जाओ, टाइम मशीन से तुम तरह चले जाओ और बान थ्यूनेन के गर्दन पे हाथ रखो और दोस्त तुम्हारे यहां खाना बना है? बान थ्यूनेन तुमको देखेगा, मुस्कुराएगा, हाँ खाना बना है। क्या बना है? दाल भात चोखा। कौन सी पे खाना बनाती है तुम्हारी अम्मा? मोदी जी का सिलेंडर आया क्या, उज्ज्वला सिलेंडर ग्यारह बारह सौ का? <laughs> सही पकड़े हैं आप, सबने सही लिखा, बिल्कुल सही लिखा। किंग के लिए नहीं है, किंग पिंग के लिए नहीं है भाई मेरे, ईंधन की लकड़ी चाहिए उसको, ठीक है, उनको ईंधन की लकड़ी चाहिए। ये जो इतनी बड़ी ग्रामीण आबादी है, इसको खाना बनाने के लिए लकड़ी चाहिए। ये जो इतनी बड़ी ग्रामीण आबादी है, इसको घर बनाने के लिए लकड़ी चाहिए। ये जो इतनी बड़ी आबादी है, इसको इमारती लकड़ी चाहिए। तो लकड़ी तो चाहिए साहब, केवल फ्यूल के लिए नहीं चाहिए, नॉट ओनली फॉर फ्यूल। इनको अपने लिए इमारती लकड़ी चाहिए, इनको अपने लिए, आ, फ्यूल भी चाहिए, यानी कि जलावन की लकड़ी चाहिए। तो लकड़ियों के लिए इन्होंने जंगल लगाया। फायरवुड के साथ साथ अदर वुड की नीड भी इनको जरूरत थी और इसीलिए इन्होंने फॉरेस्ट एरिया डेवलप किया। इस फॉरेस्ट एरिया से इसके डेयरी जो एनिमल हैं, जो इसके गाय भैंस हैं, उनके लिए चार, चारा, चारा भी उपलब्ध हो जाएगा। और साथ ही ये एक, ये जो फॉरेस्ट एरिया है, मिस्टर वॉन थ्यूनेन का फॉरेस्ट एरिया, वो उस काल की नीड है, उस टाइम की नीड है। उज्ज्वला नहीं था, मोदी जी का सिलेंडर नहीं था। भोजन पकाने के लिए, अन्य कृषि का, अन्य कार्यों के लिए जलावन की लकड़ी चाहिए थी, घर बनाने के लिए इमारती लकड़ी चाहिए थी, पशुओं को देने के लिए चारे के लिए कुछ टहनियां चाहिए थी, इसलिए इस क्षेत्र में फॉरेस्ट लगाया गया। और दूसरा, फॉरेस्ट एरिया के बाद वाला जो रीजन आया, वहां इन्होंने अनाज उगाया। क्यों? ताकि जो ये डेयरी फार्मिंग चला रहे हैं या जो इनके डोमेस्टिक एनिमल्स हैं, उन डोमेस्टिक एनिमल्स से एग्रीकल्चर को ज्यादा नुकसान ना हो। तो एक फेंसिंग का भी काम करेगा ये जंगल, और ना जंगल फेंसिंग का भी काम करेगा और एनवायरमेंट को भी बनाए रखेगा कूल। पर्यावरण भी, पारिस्थितिक दृष्टि से भी ये इसके लिए महत्वपूर्ण था, नीड थी। That was the need of time. Don't imagine about the natural jungle, natural forest. ठीक है, उसके बाद उसने एक बलय बनाया फूड ग्रेन का, और सबसे बाद में उन्होंने रेंचिंग का बनाया। रेंचिंग यानी लाइव स्टॉक रेंचिंग, वो बंजर जमीनों के लिए बनाया जहां जमीन उपजाऊ नहीं थे। अक्सर जमीन जहां उपजाऊ होता था उसी के बीच में गांव बसता था, उसी के बीच में नगर बसता था। पहले के जमाने में गांव या शहर बसते थे वहां जहां आसपास उपजाऊ जमीन हो उसी के बीच में, नदी बहती हो उसके बीच में। तो जब नदी से जितनी दूरी बढ़ेगी उतना ज्यादा जमीन बंजर और ऊसर होता जाएगा। तो जो बाहरी क्षेत्र है उसमें चारागाह बसाया गया क्योंकि वहां सिंचाई की सुविधा नहीं थी।
अब आते हैं, सिद्धांत देख लिया आपने, सिद्धांत का मान्यता भी देख लिया आपने, ठीक है। अब आते हैं थ्योरी क्या थी, इसको भी बनाना है, ये मानचित्र, वहाँ मानचित्र बनाना है और पूरी थ्योरी जो हमने डिस्कस की उस थ्योरी पे बात भी करना है। अब हम चलते हैं कि सिद्धांत क्या था असल में, छोटा सा पॉइंट है ये। ये अब आते हैं इसमें, ये भी हमने कंप्लीट कर लिया, उद्देश्य भी कंप्लीट हो गया, मान्यताएँ भी कंप्लीट हो गई, यानी section one finish. Now we are going to section two, यानी सिद्धांत क्या था, मॉडल की मूल बातें क्या थी, वॉन थ्यूनेन के मॉडल की मूल बातें क्या थी। अब उन मूल बातों पे चलते हैं। सिद्धांत की मूल बातें, सिद्धांत क्या था या मूल बातें क्या थी सिद्धांत की, बताया क्या था उन्होंने। वॉन थ्यूनेन ने जो अपना मॉडल दिया, संकेंद्रीय वलय सिद्धांत दिया, उनमें उन्होंने बताया चार बातों पर फोकस किया। वॉन थ्यूनेन का कृषि स्थानीयकरण सिद्धांत चार बातों पर आधारित है। पहली बात कृषि फार्म की अवस्थिति, दूसरी बात कृषि भूमि उपयोग का प्रारूप, तीसरी बात विनिर्माण उद्योग की अवस्थिति और चौथी बात तृतीय आर्थिक क्रियाओं का स्थान और अवस्थापना। एक बार फिर से सुनना, वॉन थ्यूनेन ने जो अपना सिद्धांत दिया उस सिद्धांत में उन्होंने चार चीजों पर फोकस किया। पहली बात उन्होंने बताई कि कृषि फार्म को कहाँ लोकेट करना चाहिए, गार्डनिंग एरिया या डेयरी एरिया के बाद फॉरेस्ट लोकेट करना चाहिए, फॉरेस्ट एस्टैब्लिश करना चाहिए भूमि पर। फॉरेस्ट से अपने जलावन की पूर्ति, इमारती लकड़ी की पूर्ति हो जाएगी, नजदीक रहेगा तो घरेलू जरूरतें भी पूरी हो जाएगी, फल फ्रूट सब कुछ। उसके बाद फिर फूड ग्रेन को तीन पट्टी में उगाना चाहिए, फूड ग्रेन को तीन पट्टियों में उगाना चाहिए और उसके बाद फिर चारागाह उगाना चाहिए। यानी यदि वॉन थ्यूनेन की सिद्धांत की मूल बातों में हम ये देखने की कोशिश करें कि किन-किन पर फोकस है, तो पहला फोकस है कृषि फार्म की अवस्थिति।
कृषि फार्म कहां अवस्थित होगा, और ये हमने पढ़ लिया इस डायग्राम से। ये क्या बताता है? कृषि फार्म की अवस्थिति, यहां होना चाहिए कृषि फार्म। तो कृषि फार्म की अवस्थिति नगर से कितनी दूरी पर होनी चाहिए, कहां होनी चाहिए, ये बताने की कोशिश है। दूसरा प्रयास क्या है कि वान थ्यूनेन ने केवल कृषि पर ही फोकस नहीं किया, कृषि के साथ साथ वान थ्यूनेन ने बात की और भी दो बातों पर, वो कृषि भूमि का उपयोग का प्रारूप बताने की कोशिश की। कृषि भूमि, land use of agricultural area, कृषि भूमि के उपयोग का प्रारूप बताना, ठीक है। तीसरी जो कोशिश की उन्होंने, कृषि क्षेत्र के अलावा एक और कोशिश की कि विनिर्माण उद्योग की अवस्थिति भी बताई कि कृषि के अलावा कृषि पर आधारित जो फूड प्रोसेसिंग उद्योग होगा या अन्य उद्योग होगा, जिसको उन्होंने विनिर्माण उद्योग नाम दिया, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज जिसको उन्होंने कहा, विनिर्माण उद्योग की भी अवस्थिति बताई, कहां पे विनिर्माण उद्योग लगा सकते हैं। और अंत में उन्होंने कुछ टर्शियरी सेक्टर की भी बात की है, तृतीयक आर्थिक क्रियाओं का स्थान और अवस्थापना। ठीक है, तृतीयक का मतलब हो गया सेवा क्षेत्र, तृतीयक आर्थिक क्रियाओं की अवस्थापना, तृतीयक आर्थिक क्रियाओं की अवस्थापना की बात की। यानी जो वान थ्यूनेन का Agricultural Model है, सिद्धांत है, इन सिद्धांत में इन चार बातों को स्पष्ट करने का प्रयास किया गया। चार बातों को स्पष्ट करने का प्रयास किया गया और सबसे ज्यादा जोर दिया गया पहली बात को, कृषि की अवस्थिति को। इसीलिए बाद में इनके इस सिद्धांत में इस तथ्य की लोकप्रियता बढ़ी, कृषि की अवस्थिति, कृषि फार्म की अवस्थिति को लेकर। वान थ्यूनेन के सिद्धांत को अब हम पेटियों में बांट के पढ़ेंगे। मेनली जो सिद्धांत है, ये उन्होंने अपने सिद्धांत के माध्यम से इन चार तथ्यों को स्पष्ट करने का प्रयास किया और इन चार तथ्यों को स्पष्ट करने के लिए उन्होंने पूरे इस क्षेत्र को, इसे जिस नगर की उन्होंने कल्पना की, छह पेटी में बांटा। ठीक है, उन्होंने थ्यूनेन ने, वान थ्यूनेन ने, वान थ्यूनेन ने, यहां से सिद्धांत स्पष्ट होता है, ध्यान देना और कोशिश करना समझने का। वान थ्यूनेन ने कृषि क्षेत्र को छह पेटियों में बांटा, छह पेटियों में बांटा और इन्हीं छह पेटियों के आधार पर अपने सिद्धांत को स्पष्ट किया। केंद्रीय नगर के चारों ओर छह पेटियों की कल्पना की, सिक्स जोन की कल्पना की। वान थ्यूनेन ने केंद्रीय नगर के चारों ओर, यह भी याद रखिएगा, वान थ्यूनेन ने केंद्रीय नगर के चारों ओर, बीच में जो नगर है, केंद्रीय नगर के चारों ओर छह पेटियों की कल्पना की। उनका मानना था कि केंद्रीय नगर के चारों ओर जो विशाल कृषि भूभाग है उसको छह पेटियों में बांटा जा सकता है। उन्होंने अपने सिद्धांत में बताया कि केंद्रीय नगर से जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाती है, केंद्रीय नगर से जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाती है, केंद्रीय नगर को देखेंगे भी तो ज्यादा समझ में आएगा, केंद्रीय नगर से जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाती है वैसे वैसे फसलों का उत्पादन, आर्थिक लगान और परिवहन लागत, इन तीनों का जो रिश्ता है, समीकरण है, बदलता जाता है। तीन वर्ड याद रखिएगा, क्या क्या? फसलों का उत्पादन, आर्थिक लगान और परिवहन लागत। यानी कि वान थ्यूनेन, यहां पे एक, एक पॉइंट और कुछ पॉइंट एक्सप्लेन करना होगा कि वान थ्यूनेन मानते थे, बिगिनिंग में लिख सकते हैं कि फसलों का उत्पादन, फसलों का उत्पादन, आर्थिक लगान, लगान भी तो चुकाना है ना, और प्लस परिवहन लागत, ये तीन ऐसे फैक्टर हैं, ये तीन ऐसे फैक्टर हैं जो किसानों के आय को निर्धारित करते हैं। किसानों को कितनी आय होगी, इनकम होगा, उसको यही तीन फैक्टर निर्धारित करते हैं। अतः किसानों को जो कृषि कार्य करना चाहिए इन तीनों को ध्यान में रखकर करना चाहिए। परिवहन लागत को भी ध्यान में रखना होगा, यानी ऐसे अनाज ऐसी जगह उगाएं जहां नगर से दूरी कम हो। नगर से यदि दूरी बहुत जितनी कम होगी परिवहन लागत कम होगा। और लगान जो आर्थिक लगान है, ऐसी जो भूमि जितनी नजदीक होती है नगर के उसका लगान उतना ज्यादा होता है।
और उत्पादन भी देखा जाए तो नगरीय क्षेत्र प्रायः नदी तट के आसपास होते हैं या सिंचाई का साधन भी नगरीय क्षेत्र में मौजूद होता है। तो बान थ्यूनेन का बताना था, बान थ्यूनेन कह रहे थे कि यदि मैं, हम नगरीय क्षेत्र से ज्यादा दूर जाएंगे तो परिवहन लागत बढ़ जाएगा, नगरीय क्षेत्र से ज्यादा दूर जाएंगे तो परिवहन लागत बढ़ जाएगा। यदि हम लगान को कम करते हैं, यदि कोई किसान लगान बचाने के लिए दूर की भूमि पर खेती करता है, लगान कम होगी तो परिवहन बढ़ जाएगा, परिवहन खर्च बढ़ जाएगा और परिवहन खर्च भी बढ़ जाएगा, और साथ ही साथ लगान को कम करने के चक्कर में हम ज्यादा दूर जाएंगे तो उत्पादन घट जाएगा, क्योंकि उधर सिंचाई का प्रॉपर साधन नहीं होगा तो उत्पादन घट जाएगा, जमीन बंजर होगी। तो ना ज्यादा दूर होना चाहिए ना ज्यादा नजदीक होना चाहिए। कृषि क्षेत्र जो हो मध्य में अवस्थित होना चाहिए, यानी जो मध्य वृत्त है, संकेंद्रीय वृत्तों में ना सीमांत वृत्त हो जो मार्जिनल सर्कल पे भी नहीं होने चाहिए। एग्रीकल्चरल एरिया, एग्रीकल्चरल मतलब जो फूड ग्रेन प्रोडक्शन है वो मार्जिनल एरियाज में भी ना हो और ना ही एकदम बिल्कुल नजदीक हो। क्यों जा, यदि नजदीक हुआ तो क्या होगा? यदि नजदीक हुआ साहब तो लगान बढ़ जाएगा। यदि नजदीक हुआ, यदि हम नगर से नजदीक जाएंगे, नजदीक हुआ तो लगान बढ़ जाएगा, रेंट बढ़, लगान को उन्होंने रेंट कहा, रेंट बढ़ जाएगा। तुम मेरे गांव में मेरी जमीन मुखिया जी ने रेंट पे ले रखी है, तो लगभग एक कट्ठे का प्लॉट है, उसमें एक कमरा बना है और वो हजार रुपया महीना देते हैं। एक कट्ठा का प्लॉट यदि मैं दिल्ली में लेने जाऊं मुखर्जी नगर में तो एक करोड़ रुपया महीना रेंट मिलेंगे तो भी नहीं मिलेगा। ठीक है, मतलब एक कट्ठा बहुत बड़ा होता है भाई, बहुत बड़ा एरिया होता है, लाखों रुपया रेंट लग जाएगा इधर। तो जब नगरीय क्षेत्र के नजदीक लेते हैं तो रेंट क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। थ्यूनेन, बान थ्यूनेन के सामने यही तो उन्होंने अपने सिद्धांत के माध्यम से, उन्होंने अपने सिद्धांत के माध्यम से किसानों की दुविधा दूर करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि यदि लगान को कम करने के लालच में कृषक कृषक नगरीय क्षेत्र से दूर कृषि करते हैं तो परिवहन लागत बढ़ जाएगा, और यदि परिवहन लागत को कम करने के लालच में नगरीय क्षेत्र के नजदीक आते हैं तो आर्थिक लगान बढ़ जाएगा, रेंट इंक्रीज कर जाएगा।
तो उन्होंने एक फॉर्मूला दिया, एक मैथमेटिकल फॉर्मूला दिया उन्होंने, एक, एक सिद्धांत जब उन्होंने बताया, मेन सिद्धांत का क्रक्स यही है, यही इसी, इसी को उन्होंने सॉल्व किया। उन्होंने एक, एक फॉर्मूला दिया, L R is equal to, L R is equal to, L R मतलब स्थानीय लगान, रेंट, ठीक है, लोकल, एल फॉर लोकल। तो उन्होंने इनके, इनसे रिलेटेड क्या बताया बात, वो उसी को समझना है। उन्होंने एक सूत्र दिया, एक फॉर्मूला दिया, थ्यूनिन, वान थ्यूनिन ने एक फॉर्मूला दिया अपने इस मॉडल में। उन्होंने एक फॉर्मूला दिया जिसमें उन्होंने कहा L R is equal to, R मतलब रेंट, रेंट माना लगान, वाई, वाई और M minus C is minus Y T D. अब माथा भारी मत करना, ये एकदम हल्का, बहुत इजी टू अंडरस्टैंड कॉन्सेप्ट है। पहले समझ लो एक बार, फिर तुमको दिक्कत नहीं होगी समझने में। ये जो सूत्र दिया, फॉर्मूला जो दिया, फॉर्मूला जो दिया, फॉर्मूला क्या दिया, L R is equal to, L R is equal to Y minus M, Y into M minus C minus Y T D. यहां एल आर का मतलब बता दो, लिख दो इसके नीचे तो याद रहेगा। एल आर मतलब होता है लोकल रेंट, स्थानीय लगान, स्थानीय लगान। वो मानते थे कि लगान जो है उस, वो सबसे बड़ा फैक्टर है, वो बढ़ता घटता है। तो स्थानीय लगान जो है, लोकल रेंट जो है, वो किस पर डिपेंड करता है, सरकार कैसे लगान तय करती है। तो पहला उन्होंने बताया वाई यानी प्रति इकाई उपज, वाई माना यील्डिंग, वाई मतलब यील्डिंग, प्रति इकाई उपज को उन्होंने, प्रति इकाई उपज को उन्होंने यील्डिंग कहा, वाई कहा, ठीक है, यील्डिंग माना वाई हो गया। एम किसको कहा उन्होंने, हर वर्ड को ना तुम याद रखना उसके फुल फॉर्म से। एम कहा उन्होंने उत्पादन का मार्केट प्राइस, एम मतलब मार्केट, बाजार मूल्य। उन्होंने यह बतलाने की कोशिश की कि लगान निर्धारित कैसे करती है सरकार। यदि किसान ये समझ ले तो उनको भूमि के चयन में आसानी होगी, भूमि के चयन को आसानी से वो समझ पाएंगे कि कहां पे वो क्या उगाएं। यदि किसान चाहते हैं कि वो ये समझें कि कहां पे क्या उगाएं, तो सबसे पहले यह समझना होगा कि जो सरकार लगान निर्धारित करती है कैसे निर्धारित करती है। तो सरकार जो लगान निर्धारित करती है, सरकार के लगान का तरीका जो है उसका उन्होंने एक फॉर्मूला बताया कि ये फॉर्मूला उस समय जर्मनी में प्रचलित फॉर्मूला यही थी, सरकार इसी तरह लगान तय करती थी। तो एल का मतलब हो गया, एल आर मतलब स्थानीय मूल्य, स्थानीय लगान, वाई मतलब यील्डिंग पर यूनिट, एम मतलब मार्केट मूल्य, सी, सी का मतलब हो गया छोटी सी जो है, आ, एम मतलब हो गया मार्केट और सी का मतलब हो गया करंट प्राइस, एक करंट मूल्य कह सकते हैं उसको, और टी मतलब परिवहन मूल्य और डी मतलब बाजार से डिस्टेंस। ठीक है, टी का मतलब क्या हो गया, परिवहन मूल्य। टी याद रखना, टी मतलब ट्रांसपोर्ट वैल्यू, परिवहन मूल्य, सी माना क्रॉप होगा, ठीक है, और टी, डी का मतलब क्या हो गया, डी मतलब डिस्टेंस फ्रॉम मार्केट, डी मतलब डिस्टेंस फ्रॉम मार्केट। और कुल मिला के इसके आधार पर उस समय बाजार से ये जो निर्धारण होता था सरकार के द्वारा, लगान का निर्धारण जो होता था, इसी फॉर्मूला के आधार पर उन्होंने कैलकुलेट करने का, आ, कैलकुलेट किया जाता था। उस टाइम पे उन्होंने एक्सप्लेन किया। तो वान थ्यूनेन ने जो आर्थिक लगान परिकलन का सूत्र दिया, जो लगान कैलकुलेट करने का सूत्र दिया, उन्होंने बताया कि L R is equal to Y into M minus C minus Y T D. यहां एल आर क्या है, लोकल रेंट है, वाई क्या है, यील्डिंग पर यूनिट है, एम क्या है, मार्केट प्राइस है, टी क्या है, ट्रांसपोर्ट वैल्यू, ट्रांसपोर्ट प्राइस है, और डी क्या है, बाजार से जो distance from the agricultural land की दूरी बाजार से, distance of agricultural land from market. इसके आधार पर उन्होंने बताया कि लगान इस तरीके से कैलकुलेट किया जा सकता है, लगान इस तरीके से कैलकुलेट किया जा सकता है, ये उन्होंने एक्सप्लेन किया। और उसके बाद फिर उन्होंने बताया कि लगान को ध्यान में रखते हुए और ट्रांसपोर्ट कॉस्ट को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, सी मतलब कॉस्ट होगा, लागत, सी का मतलब क्या होगा, कॉस्ट, खेती में जो खर्चा हुआ, सी मतलब लागत, कॉस्ट। तो वान थ्यूनेन ने फॉर्मूला दिया था आर्थिक लगान के लिए, आर्थिक लगान के फॉर्मूला के आधार पर वान थ्यूनेन ने लगान, स्थानीय लगान कैलकुलेट किया और उस स्थानीय लगान को माइनस करके किसान अपनी प्रॉफिट बनाने के लिए किन बातों को ध्यान में रखे, इसको भी वान थ्यूनेन ने स्पष्ट किया। ठीक है, क्या स्पष्ट किया उन्होंने? उन्होंने कहा कि यदि कृषि भूमि को छह पेटियों में बांट लिया जाए, छह पेटियों में बांट लिया जाए और अलग-अलग पेटी में अलग-अलग तरह के फसल उगाए जाएं, उन्होंने अपना फसल सिद्धांत भी दिया। यानी कि वान थ्यूनेन के सिद्धांत को तीन कैटेगरी में बांट के स्पष्ट किया जा सकता है। पहला, सिद्धांतों का सिद्धांत को आ, में किन बातों को स्पष्ट करने की कोशिश हुई, तो सिद्धांत में कृषि फार्म की उपस्थिति, सॉरी अवस्थिति, location, location of the agricultural farm. दूसरा, कृषि भूमि के उपयोग, लैंड यूज को कैसे, ये जो छह पेटी वाला कॉन्सेप्ट है, छह पेटी वाला कॉन्सेप्ट यहां जुड़ता है, लैंड यूज कैसे किया जाए तो किसान को बेनिफिट होगा। इस लैंड यूज को बताते समय वो फूड प्रोसेसिंग एग्रीकल्चरल इंडस्ट्री की लोकेशन भी बताते हैं, वो छह पेटी में कहां पे कौन सी इंडस्ट्री लगाई जा सकती है, और फिर उस इंडस्ट्री से किसान कैसे ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट अर्जित कर सकता है उसकी बात भी करते हैं। अब इन छह पेटियों का वर्णन कर देंगे ना आप चित्र बना के, तो समझिए कंप्लीट हो गया वान थ्यूनेन। अब ये छह पेटी क्या है? यही है छह पेटी, ये छह पेटी है, ये वान थ्यूनेन की छह पेटी है। कौन कौन सी पेटी है ठीक से समझ लो कलर के अकॉर्डिंग। जो एकदम डार्क कलर है, जो एकदम बीच में है, डार्क कलर है, वो डार्क डार्क कलर वाला एरिया जो है वो सिटी सेंटर है, यानी मेन नगरीय क्षेत्र है, सिटी सेंटर है। अब सिटी सेंटर के बहुत दूर में एक स्मॉल टाउन भी है, small town with its production zone. Small town इधर है, सिटी सेंटर इधर है, बीच से एक नदी बहती है, यह नदी है, नदी के दोनों तरफ शहर बसा है। ठीक है, एक नदी है या रोड है, ये नदी है या रोड है। नदी और रोड के अक्सर जो शहरें होती हैं या तो नदियों के किनारे या फिर सड़क के किनारे बनते हैं। तो वान थ्यूनेन ने जो अपना मॉडल दिया, आइसोलेटेड तो जरूर बनाया शहर को, बिल्कुल आइसोलेटेड, लेकिन उसमें से सड़क और नदी दोनों का कॉन्सेप्ट लिया और उन्होंने बताया कि जो ब्लू कलर का, ये जो ब्लू कलर का जो दिखाया गया है, ये ये वाला रीजन, ये एक नेविगेबल रिवर है, यानी परिवहन में उपयोगी नदी है, ये ब्लू कलर वाली नदी के दोनों, नदी को क्यों वॉन थ्यूनन ने दो कारण से नदी कोई अपने सिद्धांत में जगह दिया। एक, यातायात में नदी सस्ता यातायात, सस्ता परिवहन मौजूद कराता है, उपलब्ध कराता है। और दूसरी बात क्या है, नदी जो है सस्ता यातायात के साथ साथ कृषि में सिंचाई के लिए भी उपयुक्त होती है और उसके पास की भूमि ज्यादा उपजाऊ होती है। तो अपने सिद्धांत को बताने के लिए, अपने मॉडल को डेकोरेट करके एक्सप्लेन करने के लिए, अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए उन्होंने एक ऐसे नगर की कल्पना की जिससे बीच से एक परिवहन में प्रयुक्त होने वाली एक नदी बहती हो, और जो सफेद कलर का ये जो सीधा राइट पाथ उन्होंने बताया, ये, ये सड़क या दूसरे साधन यातायात के, उस समय रेल तो था नहीं, तो सड़क के साधन है, ये सड़क है, सड़क है या ब्रिज है या पुल है, नदी पर तो वही होता है ना, सड़क, बिल, ब्रिज, पुल। अब उसके चारों तरफ जो अलग-अलग रंगों की पट्टी ली उन्होंने, इन रंगों की पट्टी को ही उन्होंने जोन का नाम दिया। जोन वन को उन्होंने मार्केट गार्डनिंग और मिल्क प्रोडक्शन का नाम दिया, ये व्हाइट वाला है, ये, ये जोन वन है। जोन टू ग्रीन एरिया, इसको उन्होंने फायरवुड और लंबरिंग प्रोडक्शन का नाम दिया, यानी कि लंबरिंग का मतलब लिम्बर टिम्बर, आपने नाम सुना होगा, लिम्बर टिम्बर का यहाँ पे प्रोडक्शन वाला एरिया है। तीसरे जोन को उन्होंने grain crops with no foul fallow land, ये तीसरा वाला जोन है, नो फॉलो लैंड, मैं बताऊँगा क्या है। और चौथा कहा उन्होंने grain crops with 14% of fallow land, ये चौथा वाला रीजन है। और पांचवें को कहा three, three field, three field system, पांचवा जोन को बहुत इंपॉर्टेंट जोन कहा इन्होंने, थ्री फील्ड सिस्टम नाम दिया। और जो छठा जोन था इनको लाइव स्टॉक रेंजिंग या चारागाह का नाम दिया, यानी बाहरी क्षेत्र में इन्होंने चारागाह, जो येलो कलर का सबसे बाहरी क्षेत्र है, सबसे बाहरी क्षेत्र के लिए इन्होंने चारागाह क्षेत्र का नाम दिया। और बीच में जो ये तीन चार पांच वाला जोन है, zone three, zone four, zone five, इसी जोन पर पूरा का पूरा इनका टेक्निक और ट्रिक आधारित है। इसी पर इन्होंने बताया कि अनाज किस तरह के अनाज कहां उपजाए जाने चाहिए, और विनिर्माण उद्योग को बताने की भी कोशिश की। तो इस डायग्राम को देख के यदि आपको डर लगता है तो आप फालतू में डरते हैं।
एक आइसोलेटेड नगर है जो काले रंग का है और इस आइसोलेटेड नगर के चारों तरफ जो पट्टी है उन पट्टियों को आप देख चुके हैं और स्मॉल टाउन को भी उन्होंने इमेजिन किया। वान थ्यूनन ने अपने इस मॉडल में आ, केंद्रीय नगर की बात की, केंद्रीय नगर के चारों तरफ छह भूमि उपयोगी पेटियों की बात की। पहली पेटी को उन्होंने आंतरिक वृत्तखंड के रूप में देखा। उन्होंने बताया कि जो पहली पेटी है वहां गहन कृषि की जाती है। गहन कृषि यानी ऐसे फसलों को उगाया जाता है जो जल्दी नष्ट होते हो, जैसे कद्दू, खीरा, लौकी, परवल, धनिया, मिर्चा, यही सब, टमाटर। तो जल्दी नष्ट होने वाला साग, सब्जी, दूध को उन्होंने नाम दिया पहली पेटी, यानी ये जोन वन नाम दिया, पहली पेटी। यहाँ नष्ट होने वाले अनाजों को उगाना चाहिए, उन्होंने बताया। होती है नहीं, उगाना चाहिए यहाँ पे ऐसे अनाजों को। और उसके बाद जो दूसरी पेटी है, उन्होंने कहा कि यहाँ जलाने की लकड़ी और पौधे उगाए जाने चाहिए, लिम्बर टिम्बर और फ्यूल, ताकि उनकी भी जरूरत पूरा हो सके। तीसरी पेटी में उन्होंने बताया यहां अनाज या अन्न का उत्पादन किया जाना चाहिए। और चौथी पेटी में उन्होंने बताया कि इस क्षेत्र में, चौथी पेटी में विस्तृत पद्धति द्वारा अन्न उत्पादन होना चाहिए और सप्तवर्षीय फसल चक्र प्रणाली अपनाई जानी चाहिए। यहां पे कुछ परती भी छोड़ा जाना चाहिए ताकि जमीन अपनी जो पोषक तत्व है उसकी पुनः परती की जा कर सके। किस जोन में? चौथी पेटी में। पांचवी पेटी को उन्होंने कहा कि यहां तीन खेत प्रणाली सिस्टम लगाना चाहिए, मतलब एक ही खेत के बड़े टुकड़े में एक तिहाई भाग में खेती, दूसरे भाग में पशुपालन और तीसरे भाग को परती छोड़ो। परती को अगले साल फिर जोतो तो ज्यादा उपज देगा, और जिसमें तुम अनाज जोते थे इस बार उसको परती छोड़ दो। यानी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए उन्होंने यहां पे जोन फाइव में थ्री फील्ड सिस्टम लाया। थ्री फील्ड सिस्टम मतलब खेत को तीन टुकड़े में बांटो, एक टुकड़ा परती छोड़ो, एक टुकड़े में पशुपालन करो, एक टुकड़े में अनाज उगाओ। बदल बदल के खेती करो, क्योंकि ये नदी क्षेत्र से दूर का क्षेत्र है तो उपज इसमें कम होगा, यदि बार बार उपजाओगे तो जमीन बंजर हो जाएगी। और जो छठी पेटी थी उसको उन्होंने कहा कि यहां पनीर पैदा करो, मक्खन पैदा करो, जो जल्दी नष्ट होने वाली वस्तु नहीं है वो यहां पैदा करो चारागाह वाले रीजन में। यहां पशुपालन और एनिमल हस्बेंड्री, इन सारी चीजों को यूज किया जा सकता है। इन सारे क्षेत्रों में ट्रांसपोर्ट के लिए उन्होंने एक सड़क की कल्पना की, जो सड़क सभी वृत्तों से गुजरती हो और वो सड़क जो हो वो घोड़ा गाड़ी के लिए अनुकूल सड़क हो, ताकि इन सभी वृत्तों का अनाज और प्रोडक्ट इस सड़क के माध्यम से केंद्रीय नगर तक दोनों तरफ से पहुंच सके और ये सड़क उस नदी के साथ भी कनेक्टेड हो ताकि जलीय यातायात द्वारा बाहरी क्षेत्र तक को भी निर्यात किया जा सके। यह था वान थ्यूनन का एग्रीकल्चरल मॉडल जो आपने समझा। अब इस मॉडल में आलोचना करनी है, क्या आलोचना कर सकते हैं इसकी?
तो जितनी मान्यताएं हैं वर्तमान संदर्भ में पूर्णतः सटीक प्रतीत नहीं होती हैं। ये एक एकाकी प्रदेश की कल्पना करते हैं जो वास्तविक दुनिया में आइसोलेटेड रीजन मिलना संभव नहीं है। रियल वर्ल्ड में, यूटोपियन वर्ल्ड में मिल सकता है, बट रियल वर्ल्ड में ऐसा आइसोलेटेड रीजन मिलना पॉसिबल नहीं है। दूसरी बात, ये कहते हैं कि सब जगह एक जैसी जलवायु हो, सब जगह एक जैसा भौगोलिक सुविधा हो, यह भी संभव नहीं है। केवल छोटा सा अपना बिहार ले लिया जाए तो बिहार में भी यदि भागलपुर मुंगेर क्षेत्र की जो भौगोलिक सुविधा देखें और उधर मोकामा बड़हिया ताल क्षेत्र की सुविधा देखें तो क्षेत्र क्षेत्र में एक जैसी भौगोलिक विशेषता, भौगोलिक समरूपता मिलना कठिन है। तो विस्तृत भूभागों के लिए अनुपयुक्त है इनका सिद्धांत, जहां विविधता हो जलवायु में। भारत जैसे भूभाग में जलवायु की बहुत ज्यादा विविधता है, भौगोलिक स्थितियों में बहुत ज्यादा विविधता है, ऐसे कंडीशंस में पॉसिबल नहीं है यहाँ पे ये सिद्धांत लागू होना। तो एक जैसा भौगोलिक प्रदेश वाला प्रदेश मिलना कठिन है, एक जैसी जलवायु मिलना कठिन है, आइसोलेटेड प्रदेश संभव नहीं है। और एक और कारण से आलोचना हो सकती है कि ये एक खास प्रदेश खुद डिजाइन करते हैं जिसको ये नाम देते हैं लिम्बर टिम्बर रीजन, यानी कि फॉरेस्ट रीजन। वर्तमान समय में एग्रीकल्चरल लैंड की इतनी क्राइसिस है, पॉपुलेशन का इतना दबाव है कि इसमें एक बहुत बड़े क्षेत्र को लिम्बर टिम्बर के लिए लगा के क्या फायदा, जबकि हम जलावन के रूप में लकड़ियों का उपयोग नहीं करते। अब वर्तमान में जलावन के लिए प्रयोग हो रहा है gas, natural gas, CNG, compressed natural gas और LPG, liquefied petroleum gas use हो रहा है। घरेलू ईंधन के रूप में लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस और अदर ईंधन के रूप में, इंडस्ट्रियल ईंधन के रूप में सीएनजी और एक्सेट्रा। तो ऐसे कंडीशंस में इस फॉरेस्ट वाला बेल्ट जो है वो निरर्थक, अप्रासंगिक, इरेलीवेंट साबित होता है। एक और आलोचना है कि इन्होंने खराब होने के आधार पर फसलों को डिजाइन किया कि जो फसल जल्दी खराब होते हैं उसको केवल और केवल नगर के बगल में ही उत्पादित करो। अब जो है कोल्ड स्टोरेज का जमाना आ गया है। अब कोल्ड स्टोरेज में कहीं भी कुछ भी अनाज उगाओ और उसको सुरक्षित रख लो, यानी सालों भर हम आम खा सकते हैं, सालों भर तरबूज। तो कोल्ड स्टोरेज के जमाने में उनका यह सिद्धांत की खराब होने वाली फसलों को शहर के नगर के नजदीक उपजाना पड़ेगा, यह निरर्थक साबित होता है। इसके अलावा जो वॉन थ्यूनेन का सिद्धांत है कि दूरी के अनुपात में भार में और परिवहन लागत में परिवर्तन होगा, और केवल घोड़ा गाड़ी की कल्पना करते हैं। वर्तमान में ड्रोन सर्विस आ गया है।
ड्रोन सर्विस आ गया है और transport steamer service, waterway develop हो रहा है, इनलैंड वाटरवे सिस्टम, जल प्रवाह, जल नदी जल यातायात विकसित हो रहा है, ड्रोन सिस्टम है, मालगाड़ी है, ट्रेन है, ट्रक फार्मिंग है, एक्सेट्रा है। तो variety of transporting facilities are available nowadays, where Van Thunen is talking about घोड़ा गाड़ी। सो घोड़ा गाड़ी is irrelevant nowadays. ठीक है, वान थ्यूनन ये भी कहते हैं कि कृषि जो है स्थैतिक प्रकार की कृषि होती है, तकनीक की बात नहीं करते हैं, कृषि यंत्रों की बात नहीं करते हैं, ट्रैक्टर और बाकी कंबाइंड मशीन थ्रेसर की बात नहीं करते हैं, ट्रैक्टर और कंबाइंड मशीन थ्रेसर की बात नहीं करते हैं वान थ्यूनन। तो वान थ्यूनन का जो मॉडल है तकनीकों के प्रति मौन रहता है, इसको लेकर के भी आलोचक आलोचना करते हैं वान थ्यूनन की। तो कुल मिलाकर के वान थ्यूनन का जो मॉडल है इनमें कमियां तो दिखती हैं, बहुत सारी कमियां हैं वान थ्यूनन के मॉडल में, बहुत सारी कमियां हैं। क्यों कमियां, ये कमियां क्यों आई हैं? तत्कालीन परिवेश के लिए यह स्वर्णिम सिद्धांत था, क्योंकि ये पहला सिद्धांत था, किंतु समय बदल चुका है। वो 1826 था, ये 2022 है, and 2022 is the age of the science and technology. Nowadays science and technology ने इनके किसी और पॉपुलेशन प्रेशर, उस समय पॉपुलेशन कम था, population pressure and uses of science and technology के कारण उपयोग जो विज्ञान और तकनीकी की बढ़ी है, इसके आधार पर अब वान थ्यूनन का एग्रीकल्चरल मॉडल उतना ज्यादा रिलेवेंट नहीं रह गया है, उतना प्रासंगिक नहीं रह गया है। किंतु दो प्रकार से यह बहुत उपयोगी है। एक, वान थ्यूनन ने यह तो बताया है कि हमें आर्थिक कारकों पर ध्यान देना चाहिए, जो अभी भी महत्वपूर्ण है। कृषि के अवस्थिति में हमें ज्यादा ध्यान किस पर देना चाहिए? आर्थिक कारकों पे, जैसे परिवहन लागत पर ध्यान देना चाहिए, चाहे भले वो घोड़ा गाड़ी ना हो, ट्रक हो, मालगाड़ी हो, ड्रोन हो, लेकिन ध्यान देना चाहिए। तो वान थ्यूनन इसलिए वर्तमान समय में भी महत्व रखते हैं, कुछ प्रासंगिकता उनकी बनी है कि उन्होंने जो इशारा किया, उन्होंने जो बताया कि the economic factors are very important factor in agricultural location, that is a very important point. Second important point क्या है कि भूगोल में उन्होंने जो कल्पना, उस समय कल्पना की स्थितिक लगान की, अभी तक सरकार के पास लगान की वो प्रॉपर मैकेनिज्म नहीं है। आप बिहार के किसान से पूछो तो लगान दे छो, दो मर्दे हमरा नहीं पता के रसीद कटेलकै, बापे दादा जमाना में रसीद कटलो रहे, फिर तो पता नहीं कत्ता कटे छै नहीं कटे छै। हमारे यहाँ ऐसा ही है, रसीद लगान वो जो सिस्टम है वो प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन नहीं हो पाया। ऐसे में 1826 में जब वो एक सिस्टमैटिक लगान की संकल्पना देते हैं, रेंट की जो लैंड रेंट की संकल्पना देते हैं, वो संकल्पना बहुत महत्वपूर्ण और उपादेय प्रतीत होता है कि वर्तमान में भी सरकार को कुछ न कुछ सिस्टम के तहत जो टैक्स सिस्टम है उसको इंप्रूव करके और बेहतर किया जा सकता है एग्रीकल्चर को। ये थे अपने बान थ्यूनेन भाई साहब, और बान थ्यूनेन भाई साहब का जो आलोचना और बाकी मॉडल है, मैंने कोशिश की एकदम बच्चों की तरह बताने की। और यदि आप और बेहतर करना चाहते हैं तो इसमें आप दो केस स्टडी भी ले सकते हैं। बान थ्यूनेन ने दो केस से अपनी बात को स्पष्ट किया था कि यदि मार्केट प्राइस जो फसल की है वो क्रॉप प्राइस से ज्यादा हो, ठीक है, क्रॉप से, if the market price of crop Q was the greater than crop P, दो क्रॉप लिया था अपनी बात को क्लियर करने के लिए कि कौन सा फसल उगाना किसान के लिए बेहतर रहेगा, अपने सिद्धांत में इसकी चर्चा भी की थी उन्होंने। वान थ्यूनेन ने दो क्रॉप ले लिया था, दो फसल ले लिया था, फसल क्यू और फसल पी। इन दो फसलों के आधार पर वान थ्यूनेन ने ग्राफीय तरीके से क्रॉप, क्रॉप थ्योरी भी दिया था, क्रॉप थ्योरी मॉडल कि कौन सा क्रॉप उगाना चाहिए। उसमें इन्होंने तीन बातें दी, रेंट की बात की, लगान की बात की थी, किसका ध्यान रखना है, लगान, डिस्टेंस ऑफ मार्केट की बात की थी, बाजार से दूरी की बात की थी, बाजार से दूरी, और बाजार ये रहा। यदि कहां पे लोकेशन होना चाहिए क्रॉप का, यदि क्रॉप पी का लोकेशन ये है और क्रॉप पी की मार्केट दूरी ये है और क्रॉप क्यू का लोकेशन यहां है, मार्केट से ज्यादा दूर, एक फसल क्यू, क्यू जो है मार्केट से ज्यादा दूर है, यहां है क्यू, मार्केट यहां है, मार्केट से ज्यादा दूर है कौन, मार्केट से ज्यादा दूर है कौन, क्यू, और मार्केट के नजदीक है कौन, मार्केट के नजदीक है कौन, पी। जो नजदीक होगा उसका रेंट ज्यादा होगा, ठीक है, जो नजदीक होगा, मार्केट से जो नजदीक होगा उसका रेंट भी ज्यादा होगा, ठीक है, और मार्केट से जो दूर होगा उसका रेंट भी जो है कम होगा।
ठीक, तो यहाँ जो लगान है, लगान घटते क्रम में है, ये घटते क्रम में, इधर बढ़ने पर लगान बढ़ता है, दूर जाने पर लगान कम होता है। जैसे डिस्टेंस भी घटते क्रम में है, वैसे मार्केट भी नीचे आने पर घटते, ये लगान जो है, लगान मार्केट के नजदीक लगान ज्यादा है, माफ करना, मार्केट के नजदीक तो लगान ज्यादा होगा, लोकेशनल रेंट ज्यादा होगा, और मार्केट के दूर जाने पर लोकेशनल रेंट कम होगा। तो क्यू का लोकेशनल रेंट कम है और पी का लोकेशनल रेंट ज्यादा है। इसके आधार पर उन्होंने दो पॉइंट लिया, मार्केट प्राइस ऑफ पी निकाला, मार्केट प्राइस ऑफ क्यू निकाला। यदि मार्केट प्राइस क्यू का ज्यादा है, मार्केट प्राइस क्यू का ज्यादा है, ठीक है, मार्केट प्राइस क्यू का ज्यादा है, ये, ये स्थिति ऐसा मत देखिएगा, रेंट ज्यादा, ये लगान यदि ज्यादा है क्यू का और मार्केट प्राइस भी लग, लगान ज्यादा है तो मार्केट प्राइस भी ज्यादा होगा क्यू का, और लगान कम है तो मार्केट प्राइस भी कम होगा किसका, पी का। पी का मार्केट प्राइस कम है, क्यू का मार्केट प्राइस ज्यादा है, तो इस हिसाब से पी और क्यू में से क्या उपजाना ज्यादा होगा, बेहतर। तो जिसका मार्केट प्राइस ज्यादा है वही उगाना ज्यादा बेहतर होगा, ठीक है। मार्केट से दूरी की तरह मत देखिए इसको, थोड़ा गलत तरीके से नहीं समझना है, ध्यान से समझिएगा। मार्केट प्राइस देखना है, ये बाजार मूल्य पर आधारित ग्राफ है, दूरी पर नहीं। तो यदि जिसका बाजार मूल्य ज्यादा हो उसका लगान भी ज्यादा होगा, जिसका बाजार मूल्य ज्यादा होगा, ये बाजार मूल्य है, बाजार मूल्य को डिनोट करता है, तो जिसका बाजार मूल्य ज्यादा होगा निश्चित तौर पे लगान भी ज्यादा होगा। लेकिन इनके बीच में ये ग्राफीय मेथड से उन्होंने बताने की कोशिश की कि फसल पी उपजाना बेहतर होगा या क्यू। दो स्थिति लिया है, एक और स्थिति लिया है उन्होंने, इस बार क्रॉप एक्स और क्रॉप वाई लिया है। क्रॉप एक्स और क्रॉप वाई के बीच में एक ऐसा पॉइंट ढूंढा है उन्होंने, ठीक है, बीच में एक ऐसा पॉइंट ढूंढा है उन्होंने जहाँ पर आ, जो क्रॉप का जो प्राइस है, मार्केट प्राइस और डिस्टेंस के अकॉर्डिंग एक ऐसा पॉइंट ढूंढा उन्होंने जिसमें कि कौन सा फसल कहाँ पे उगाया जाए ये तय होगा। हो सकता है कि ये आपको थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा हो, यदि आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है तो वो नहीं भी बनाएँगे तो चलेगा। ग्राफीय सिस्टम को यदि आप नहीं भी बनाएँगे तो भी चलेगा, और यदि दिक्कत है तो हम एक बार अगली क्लास में फिर से इस पे बात कर लेंगे, इतना काफी है, एक बार इसको देखिएगा आप, ठीक है। हम जो इसका नोट्स है, यानी क्लास में जो हमने बनाया ये डिस्कशन, हम आपके पेड बैच में अभी सेंड कर देते हैं, और ये वीडियो तो है ही, जब चाहें देख लीजिएगा। धन्यवाद।